Hello everyone, I am CA Pulkit Jajodia from Panoramic Education. Welcome to the fourth video session of our CA Final Indirect Taxation Amendments. आपने ये वीडियो देखने से पहले तीन पार्ट्स कंप्लीट कर लिए होने चाहिए, जिसमें हमने कई सारे अमेंडमेंट्स अलग-अलग चैप्टर्स के कवर किए हैं जो आपकी मई 24 फाइनल एग्जामिनेशंस के लिए बेहद रेलेवेंट एंड इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। एंड इसके अलावा हमने जो सिलेबस अपडेट्स हुए हैं, जिसमें गुड्स पे जो रिवर्स चार्ज के नोटिफिकेशन को लिया गया है, उसे भी एक अलग वीडियो के थ्रू अपलोड कर दिया है। अभी तक हमने जो तीन amendment क्लासेस ली है उसमें आपको ये दिख रहा है कि ये सारे चैप्टर्स हमने कवर कर लिए हैं। एंड ये हमारा लास्ट वीडियो सेशन है जिसमें हम ये बचे हुए चैप्टर्स gst के और कस्टम्स के उनको डिस्कस कर लेने वाले हैं एंड सारे इनडायरेक्ट टैक्सेशन के हमारे अमेंडमेंट्स कंप्लीट हो जाएंगे। इस PDF की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पार्ट में मिल जाएगी, जिसे आप आराम से डाउनलोड करके रेफर कर सकते हैं। तो चलो फटाफट स्टार्ट करते हैं हमारे अमेंडमेंट्स। हमारा नेक्स्ट चैप्टर है the chapter of refund, section 54 से लेके 58 का जो हम डिस्कशन करते हैं उसमें कुछ सर्कुलर्स इशू किए गए हैं, कुछ क्लैरिफिकेशंस हैं, कोई बहुत लंबे चौड़े बड़े बड़े Amendment नहीं है, क्लैरिफिकेटरी चेंजेस हैं, कुछ सिग्निफिकेंट बातें हैं जो गलत रह गई थी उसको थोड़ा सा सुधार दिया गया है या क्लैरिफाई कर दिया गया है। तीन बातें हमें कवर करनी है। पहली बात क्या दी हुई है, आप जब रिफंड कितना मिलना चाहिए वो निकालते हैं, तो निकालते वक्त आपने ये बात पढ़ी होती है कि आपको कितना वो मैक्सिमम रिफंड निकल के आया वो, और दूसरा कितना जीएसटीआर 2A में दिख रहा है वो, उनमें से which ever is lower का अमाउंट का आपको रिफंड दे दिया जाएगा। ये बात आप जानते हैं। बट अब जीएसटीआर 2A लिखा हुआ था, ये बात का तो कोई मतलब ही नहीं बनता ना, क्योंकि अब जीएसटीआर 2A के बेसिस पे आप क्रेडिट लेते ही नहीं है, आप तो अब जीएसटीआर 2B के बेसिस पे क्रेडिट लेते हैं। 2A तो पुरानी बात हो गई, अब अब तो 2B में जितना दिखता है उतना ही क्रेडिट मिलता है, उतना ही आईटीसी मिलता है। तो फिर ये जो आपने रिफंड मांगना है ये 2A देख के कैसे मांगना है? यानी बहुत लॉजिकल है कि 2A वाली बात इररिलेवेंट है। एंड इसीलिए इन्होंने सर्कुलर निकाल के क्लियर किया कि अब सब कुछ जीएसटीआर 2B के थ्रू देखा जाएगा, 2A के थ्रू नहीं देखा जाएगा और कुछ भी नहीं। तो क्या है, 2022 में हमने ये बात बोल दी थी कि 2022 से कि जीएसटीआर 2B देखा जाएगा, बट तब से यहां ये लिखा था 2A ही देखेंगे, which was not making sense, and thereby इन्होंने कह दिया कि नहीं भैया 2B देखेंगे और कुछ भी नहीं हुआ है। ऑनेस्टली हम जब क्लास में भी पढ़ते हैं तो हमने बोला होता है 2B ही देखेंगे, लिखने के लिए 2A लिखते हैं बट देखते हम 2B ही हैं क्योंकि प्रैक्टिकली वही होता है। दूसरा, जब हम ये मैक्सिमम रिफंड का फॉर्मूला पढ़ते हैं तो एडजस्टेड टोटल टर्नओवर निकालते हैं। एडजस्टेड टोटल टर्नओवर तो डिनोमिनेटर में आता है, ऊपर न्यूमरेटर में क्या आता है? Value of goods exported out of India, that is zero rated supply of goods and services, ताकि प्रोपोर्शनेट रेशियो निकल सके कि आपको कितना रिफंड मिलना चाहिए। अब इसमें जो वैल्यू ऑफ गुड्स होती है which is exported out of India, उसमें आप जानते हैं, आपने पढ़ा होता है कि एफओबी वैल्यू लेंगे या इनवॉइस की वैल्यू लेंगे, which ever is less. ये भी हमने डिस्कस किया होता है कि पहले एक दिक्कत होती थी कि लोग इनवॉइस में कुछ दिखाते थे और शिपिंग बिल में कुछ और दिखाते थे, ताकि वो रिफंड के अंदर झोलझाल कर सके। तो there by government ने बोल दिया था कि जो शिपिंग बिल में दिखाओगे और जो टैक्स इनवॉइस में दिखाया होगा उसका लोअर लेंगे, लोअर लेंगे तुम्हारे लिए डीमेरिट क्रिएट कर देंगे। तो इस तरीके से इन्होंने value of goods exported out of India जो न्यूमरेटर में लेते हैं उसमें कह दिया कि इन दोनों में से which ever is lower लिया जाएगा। तो सवाल ये उठा कि डिनोमिनेटर में जब एडजस्टेड टोटल टर्नओवर लेते हैं तो उसमें भी तो वैल्यू ऑफ एक्सपोर्टेड गुड्स आएगी ही, क्योंकि वो तो टोटल है। तो उस वक्त भी इन दोनों में से लोअर लेना है या उस वक्त तो आपको इनवॉइस वाला ही लेना है। तो इस चीज को लेके इन्होंने क्लैरिफाई किया कि भाई साहब जब न्यूमरेटर में which ever is lower लेना है ना, तो डिनोमिनेटर में भी which ever is lower ही लेना है। एंड इसलिए क्लैरिफाई किया गया the adjusted total turnover to be included will be the same as being determined as per the said explanation. तो ऊपर जो न्यूमरेटर में ले रहे हो वही डिनोमिनेटर में भी होना चाहिए एडजस्टेड टोटल टर्नओवर में। बहुत लॉजिकल है, कॉमन सेंस से ये बात हमें वैसे भी समझ आती थी, सिर्फ क्लेरिफाई कर दिया गया कि ये एक्सप्लेनेशन वैसे ही लगाया जाएगा। That's it. तीसरी बात और आखिरी बात इस चैप्टर की, इसे मैं फिर भी थोड़ा रेलेवेंट मानता हूं एग्जाम लॉजिक से, थोड़ा एग्जाम पर्सपेक्टिव से एक क्लेरिफिकेशन जो रूल 96 ए के रिलेटेड दिया गया है। रूल 96 ए क्या होता है sir? Rule 96 A, sir rule 96 A ना हमने पढ़ा होता है, इसमें आपने ऐसा बताया होता है कि अगर एक रजिस्टर्ड पर्सन बिना आईजीएसटी के पेमेंट के बॉन्ड या लेटर ऑफ अंडरटेकिंग में गुड्स का एक्सपोर्ट करता है या सर्विसेज का एक्सपोर्ट करता है तो एक समय सीमा होती है जिस समय सीमा में एक्सपोर्ट हो जाना चाहिए अगर गुड्स की बात कर रही हो तो, और समय सीमा में पैसा आ जाना चाहिए अगर सर्विसेज की बात कर रही हो तो। और अगर ऐसा नहीं होता ना सर, तो आपको 15 दिनों के अंदर अंदर आईजीएसटी पे करना पड़ता है विथ इंटरेस्ट। ये बात आपको पता है। एक बार के लिए ये बात एस्टैब्लिश कर लेते हैं, रीड कर लेते हैं। As per Rule 96A, a registered person availing the option without payment of IGST is required to furnish a bond. और ये तो सबके लिए है ना, अभी हमने पिछले चैप्टर के amendment में देखा ही था, ये तो सबके लिए है जब हमने इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट देखा था। जबकि जो आईजीएसटी पेमेंट वाला रास्ता है वो कुछ लोगों के लिए नहीं है, टोबैको और खैनी वाले जैसे लोगों के लिए, बाकी तो सबके लिए है। Binding himself to pay the tax along with applicable interest within a period of 15 days, within a period of 15 days.
गुड्स में भी और सर्विसेज में भी। लेकिन गुड्स में क्या लिखा है? After expiry of 3 months और such further period as may be allowed from the date of issue of invoice for export if the goods are not exported out of India. भाई तुमने इनवॉइस बना दिया तो इनवॉइस बनाने के 3 महीने के अंदर अंदर एक्सपोर्ट हो जाना चाहिए, या एक्सटेंडेड पीरियड अगर आपको कमिश्नर ने अलाउ किया है किसी एक्सेप्शनल सर्कमस्टांस में तो। और अगर 3 महीने प्लस एक्सटेंडेड पीरियड में नहीं होता तो वो टाइम पीरियड जब भी खत्म हुई उसके 15 दिन के अंदर अंदर आईजीएसटी विद इंटरेस्ट भर दो अगर गुड्स है तो। दूसरा, 15 days after the expiry of 1 year और such further period as may be allowed by the commissioner from the date of issue of invoice for export if the payment is not received in convertible foreign exchange or Indian rupees wherever permitted by the RBI. Services के केस में क्या बोला है कि भाई जब भी इनवॉइस बन गया तो इनवॉइस बनने के 1 साल प्लस फर्दर एक्सटेंशन के अंदर अंदर पैसा आ जाना चाहिए कन्वर्टिबल फॉरेक्स में या इंडियन रुपी में, जहां पर भी हमने अलाउ किया है। अगर नहीं आया वो 1 साल के अंत तक या प्लस एक्सटेंडेड पीरियड, तो उसके 15 दिनों के अंदर अंदर आपको आईजीएसटी विथ इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। ये मैंने Amendment थोड़ी पढ़ाया, ये तो मैंने रूल 96 ए रिवाइज कराया आपको। अब क्या लिखा है? There are instances where the exporters have voluntarily made payment of due IGST along with applicable interest in where the goods could not be exported or payment could not be received within time. कई बार लोगों ने ये गलती हो जाने पे सामने से कर दिया, मतलब मांगना नहीं पड़ा सरकार को कि भाई टाइम हो गया पैसे ला, सामने से कर दिया लोगों ने। जब सामने से किया लोगों ने तो एक डाउट आया, क्यों किया होगा सामने से? अरे अगर लेट करते जाओगे तो ब्याज लगता जाएगा, ब्याज का काटा चलता जाएगा, इसीलिए कर दिया होगा ना, तो वॉलंटरली पेमेंट कर दी। तो एक डाउट आया कि अब अगर जब मैं एक्सपोर्ट कर दूंगा या पैसा आ जाएगा, भाई एक्सपोर्ट हुआ नहीं समय पे या पैसा आया नहीं समय पे, गुड्स या सर्विस एज the case में भी, तो मैंने पेमेंट कर दिया विथ इंटरेस्ट। पर अब जब मैंने पेमेंट कर दिया विथ इंटरेस्ट, उसके बाद गुड्स एक्सपोर्ट कर दिए मैंने या सर्विसेज का पेमेंट रियलाइज हो गया, अब क्या the said exporters are entitled not only refund of unutilized ITC but also refund of IGST and the interest so paid. ये क्या पूछ रहे हैं, डाउट क्या आया कि सर देखो आपने बॉन्ड में निकाला था, बॉन्ड में निकाला तो जो आईटीसी था उसका तो रिफंड आप ले रहे हो क्योंकि बॉन्ड में निकाला तो आईटीसी का रिफंड मिलता है। फिर आपको एक समय के अंदर अंदर ये कंप्लायंस कर देने थे, पर आपने क्योंकि समय के अंदर अंदर ये कंप्लायंस नहीं किए, आपको क्या बोला गया, आईजीएसटी भरो विथ इंटरेस्ट। अब आईजीएसटी भर दिया विथ इंटरेस्ट और उसके बाद कंप्लायंस कर दिया, तो क्या मुझे उस आईजीएसटी का भी रिफंड मिलेगा विथ इंटरेस्ट एंड मुझे वो आईटीसी का भी रिफंड मिलेगा?
ये सवाल उठा। This is the question which we require an answer to. ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर सुनने से पहले आपको पिछले एक सर्कुलर का कॉन्टेक्स्ट दिया है और ये भी रेलेवेंट है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। क्या बोला है? एक 2019 में सर्कुलर आया था जिसने कहा था exports have been zero rated under IGST and as long as goods have actually been imported even after a period of 3 months on payment of IGST and claiming refund at subsequent date should not be insisted upon. ये ऐसा कह रहे हैं, सर्कुलर में आया था, अपने ऑफिसर्स के लिए डिपार्टमेंट ने निकाला कि भाई एक्सपोर्ट तो एक्सपोर्ट होता है, 3 महीने के बाद भी हो तो भी एक्सपोर्ट है ना, जीरो रेटेड तो वो फिर भी है, तो आप जबरदस्ती उनसे आईजीएसटी मांगने की हरकत क्यों कर रहे हो? ऑफिसर्स को कहा आप परेशान क्यों कर रहे हो लोगों को? टाइम लिमिट दी है, इसका मतलब ये थोड़ी कि आप उनके पीछे पड़ जाओ, इंसिस्ट मत करो, क्योंकि एक्सपोर्ट तो एक्सपोर्ट ही है। सामने वाले ने बॉन्ड बनाया है और अगर वो लेट कर रहा है तो ब्याज तो लगना ही है, तो आप उसके पीछे क्यों पड़े हो? In such cases the jurisdictional commissioner may consider granting extension in the said sub rule on post facto basis, case to case basis. भाई एनालाइज करेंगे क्यों हुआ ऐसा और उसके बेसिस पे हम आपको एक्सटेंशन दे देंगे। यानी कि डिपार्टमेंट ने कहा लीनियंट बनो, ऐसा नहीं कि बस 3 महीने हो गए लाओ पैसे, लीनियंट बनो इस मामले में, 1 साल हो गए लाओ पैसे, लीनियंट बनो डी फैक्टो बेसिस पे, keeping in view the facts and circumstances. The same principle should be followed in case of service, दोनों में, गुड्स और सर्विस में। Further it has emphasized that the substantive benefits of zero rating may not be denied when it is established that the export in terms of relevant provisions have been made. इसका मतलब ये नहीं हो जाता कि अगर लेट हुई है कि आप जीरो रेटेड के जो बेनिफिट्स होते हैं वो उससे छीन लें, क्योंकि डेस्टिनेशन प्रिंसिपल कि गुड्स एक्सपोर्ट होने चाहिए ना कि टैक्सेस, वो फॉलो होना चाहिए। The above clarification imply that as long as goods are actually exported, the payment is realized even if it is beyond the benefit of zero rated supply cannot be denied. Just because late हो गई इसका मतलब जीरो रेटेड सप्लाई के बेनिफिट्स नहीं छीने जा सकते आपसे, इसका मतलब आईटीसी का जो रिफंड है वो मिलना चाहिए आपको, भले लेट हो गई। Accordingly it is clarified that on actual export or on realization the said exporter would be entitled to claim refund of unutilized ITC. Clear हो गया पहली बात कि वो जो आईटीसी का रिफंड है ना वो तो मिलेगा ही, देखो वो हम डिनाई नहीं कर सकते जस्ट because 3 महीने या 1 साल का टाइम पीरियड निकल गया। पहली बात तो हम उस 3 महीने और 1 साल को एक्सटेंड करने की कोशिश करेंगे, एक्सटेंड कर भी दिया फिर भी डिले हो गया, इसका मतलब ये नहीं कि आपने एक्सपोर्ट किया और पेमेंट रिसीव की और लेट की तो हम आपको रिफंड नहीं देंगे अनयूटिलाइज्ड आईटीसी का, एकदम देंगे। It is also clarified that in such cases subsequent to export or realization, the said exporters would be entitled to claim the refund of IGST so paid on account of goods not being exported or payment not being realized.
क्लियर हो गया डाउट? भाई साहब आईजीएसटी का आईटीसी का भी रिफंड मिलेगा, और जो आईजीएसटी आपने पे कर दिया क्योंकि टाइम लिमिट चली गई थी उसका भी रिफंड मिलेगा, क्योंकि अब आपने अपने पाप धो दिए हैं, आपने एक्सपोर्ट कर दिया है या पेमेंट रियलाइज कर दिया है, भले टाइम पीरियड के बियॉन्ड किया, इससे फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अभी भी एक डाउट है सर, आईजीएसटी का आईटीसी का रिफंड मिलेगा माना, आईजीएसटी पे कर दिया टाइम लिमिट डिले हो जाने पे उसका रिफंड मिलेगा वो भी माना, पर सब वो डिले होने पे आईजीएसटी के साथ इंटरेस्ट भी भरा था सर, उस इंटरेस्ट का भी रिफंड मिलेगा क्या? अरे क्या बात करते हो, सरकार उंगली दे रही है, तुम हाथ पकड़ रहे हो, इतनी दयालु थोड़ी है यार सरकार। इंटरेस्ट तुम्हारी गलती की वजह से लिया था ना, और वो थोड़ी वापिस करेंगे, गलती तो तुमने अभी भी की है, देरी तो की है तुमने, तो इंटरेस्ट तो लगेगा ही, इंटरेस्ट गया गया गया। It is further being clarified that no refund of interest shall be admissible. हमसे इंटरेस्ट का रिफंड मत मांगना यार, कम ऑन, हम तुम्हें डांट दे, हम तुम्हें फटकार दे, ऐसे काम मत करो। हमने जस्टिस करनी चाहिए थी वो की। कंक्लूजन, आपने बॉन्ड में निकाले गुड्स सर्विसेज, आईटीसी का रिफंड लीजिए, मिलेगा ही, भले वो तीन महीने और एक साल वाला टाइम पीरियड लेट हो गया, भले एक्सटेंशन नहीं था, कोई बात नहीं, वो तो लीजिए आप, क्योंकि करेंगे तो सही आप एक्सपोर्ट, आएगा तो सही पैसा, लीजिए, एकदम लीजिए। एंड then समय पे काम नहीं हुआ तो एक्सटेंशन मांगिए, डिपार्टमेंट देगा फैक्ट्स एंड सर्कमस्टांसेस के बेसिस पे, दे दिया बहुत बढ़िया, उतने एक्सटेंशन में काम कर लीजिए। एक्सटेंशन में भी नहीं हो पाया या ओरिजिनल टाइम पीरियड एक्सटेंड नहीं हुआ और आप नहीं कर पाए एक्सपोर्ट या realisation of payment in case of goods and services respectively, तो आप आईजीएसटी भर दीजिए विद इंटरेस्ट। अब आपने अपना काम पूरा कर दिया तो आपको रिफंड मिल जाएगा आईजीएसटी का, इंटरेस्ट का नहीं मिलेगा। बस ये इतनी सी बात हमारी रिफंड चैप्टर की हो गई। यानी रिफंड चैप्टर के जो हमें तीन डिस्कशंस करने थे, तीन सर्कुलर्स देखने थे, वो हमने कॉम्प्रिहेंसिवली कंप्लीट कर लिए हैं। That's it, इसके अलावा इसमें और कुछ भी नहीं है। सो, हमारा नेक्स्ट चैप्टर है असेसमेंट एंड ऑडिट में हुआ एक छोटा सा Amendment जो सेक्शन नंबर 62 के अंदर बदलाव किया गया है, हमें उसे डिस्कस करना है। सबसे पहले तो सेक्शन नंबर 62 आपके दिमाग में आना चाहिए, आपने इसमें क्या पढ़ा हुआ होता है। ये एक बेस्ट जजमेंट असेसमेंट का सेक्शन होता है, जिस सेक्शन में आपने पढ़ा होता है कि अगर कोई पर्सन रिटर्न ना भरे सेक्शन 39 वाला या सेक्शन 45 वाला, सेक्शन 39 वाला या सेक्शन 45 वाला, और उसके रिटर्न ना भरने पे उसे नोटिस दिया जाए, जो जीएसटीआर 3A में नोटिस दिया जाता है, और वो नोटिस देने के बावजूद 15 दिन का जो समय होता है उसमें भी वो रिटर्न ना भरे, तो हम उस केस में जो भी अवेलेबल इंफॉर्मेशन होगी ऑफिसर के पास उसके बेसिस पे उसका बेस्ट जजमेंट हम कर देंगे। और ये जो बेस्ट जजमेंट करने का समय होता है ये 5 साल होता है from the due date of annual return. तो जिस भी फाइनेंशियल ईयर की बात की जा रही है उस फाइनेंशियल ईयर के एनुअल रिटर्न के ड्यू डेट से 5 साल गिना जाता है, जिसमें ये ड्यू डेट कई बार एक्सटेंड हुई है तो हम जानते हैं वो जो एक्सटेंडेड ड्यू डेट होगी वहां से 5 साल गिना जाएगा। ये बात आप जानते हैं सेक्शन 62 में। इसके बाद आपने सेक्शन 62 में यह पढ़ा होता है कि अगर आप 30 दिन के अंदर अंदर जिस भी दिन असेसमेंट ऑर्डर बनाया गया वहां से 30 दिन के अंदर अंदर अगर आप अपने पाप धो दें, यानी कि आप रिटर्न्स भर दें, जो रिटर्न्स आपने नहीं भरा था जिसकी वजह से सेक्शन 62 ट्रिगर हुआ था, तो वो जो असेसमेंट ऑर्डर है वो असेसमेंट ऑर्डर मान लिया जाएगा कि विड्रॉ कर लिया गया है। यानी उस असेसमेंट ऑर्डर के तहत जो आपके ऊपर पेनल्टी, प्रोसिक्यूशन या जो भी लगाया जा सकता था वो नहीं लगाया जाएगा। हालांकि इंटरेस्ट, लेट फीस वो तो आपको भरनी ही पड़ेगी, वो विड्रॉ नहीं होगा, सिर्फ ऑर्डर विड्रॉ हो जाएगा, जिससे बाकी चीजें आप पे जो लगती वो नहीं लगेगी। ये आप सेक्शन 62 के बारे में जानते हैं। अब यहां क्या किया गया, ये जो 30 डेज है ना, इसे हटा के 60 डेज कर दिया गया है, पहला अपडेट। एंड दूसरा, 60 डेज करने के बाद ऐसा कहा है और 60 डेज तक भी, यानी एक्सटेंशन भी देंगे आपको और 60 डेज का, जिसके लिए आपको किसी से परमिशन नहीं लेनी है। और 60 डेज के अंदर भी अगर आप भर दोगे तो भी हम आपको माफ कर देंगे, यानी वो ऑर्डर विड्रॉ कर लेंगे। हालांकि इंटरेस्ट और लेट फीस तो आपको भरनी ही है, वो तो कंटिन्यू ही होगा सेक्शन 50 की लेट की, सेक्शन 50 की इंटरेस्ट और सेक्शन 47 की लेट फीस। तो 30 डेज की जगह 60 हो गया, एंड वो 60 में भी और 60 डेज का एक्सटेंशन मिल जाएगा। लेकिन जो और 60 डेज का एक्सटेंशन मिलेगा ना, इसमें ऐसा बोला गया तुम्हें वो जो भी 60 डेज बीतने के बाद और एक्स्ट्रा डेज मिले हैं उसमें तुमने जितने दिन लगाए होंगे हर दिन का 100 रुपए का एक्स्ट्रा लेट फीस देना पड़ेगा आपको। वो भर देते हो आप तो उस केस में और 60 डेज में भी आपने किया होगा तो भी चलेगा। ये मैंने आपको ब्रीफ में एक बार बताया, एक बार सेक्शन पढ़ते हुए लॉ की लैंग्वेज से देखोगे तो उसे समराइज कर पाओगे इजीली। क्या लिखा है सेक्शन 62 में? Notwithstanding anything to the contrary contained in 73 or 74, where a registered person fails to furnish 39 or 45, यानी फाइनल रिटर्न और 39, यानी GSTR 3B and GSTR 10, ये दो की बात की जा रही है। And a notice under section 46 has been issued. 46 का नोटिस कौन सा होता है? GSTR 3A। और ये नोटिस में आपको क्या बोला जाता है कि 15 दिन के अंदर अंदर भर दो।
और फिर भी आपने नहीं भरा, एंड बोला है एंड, तो पहले तो आपने जीएसटीआर थ्री बी या जीएसटीआर टेन नहीं भरा था, फिर आपको जीएसटीआर थ्री ए का नोटिस आया और वहां से पंद्रह दिन में भी आपने रिटर्न नहीं भरा, तो प्रॉपर ऑफिसर क्या करेगा? आप एक डिफॉल्टर हैं और best of his judgement on the basis of the relevant material available, उसके बेसिस पे आपका असेसमेंट करेगा। उसकी टाइम लिमिट क्या होगी? उसकी टाइम लिमिट पांच साल होगी from the date specified under section 44, annual return की ड्यू डेट जो किसी फाइनेंशियल ईयर के अगले फाइनेंशियल ईयर की थर्टी फर्स्ट दिसंबर होती है। हालांकि अगर वो ड्यू डेट एक्सटेंड हो गई तो वो एक्सटेंडेड ड्यू डेट से पांच साल गिने जाएंगे। अब इसके बाद आप क्या पढ़ते हो? Withdrawal, where the registered person furnishes a valid return for the default period within 60 days. पहले यहां 30 डेज आप पढ़ते थे, ये अमेंड हो गया, 30 डेज की जगह 60 डेज हो गया of the service of assessment order. जब भी आपको असेसमेंट ऑर्डर सर्व किया गया वहां से 30 दिन नहीं, वहां से 60 दिन, the said assessment order shall be deemed to have been withdrawn. हालांकि सेक्शन 50 का ब्याज और सेक्शन 47 का लेट फीस लगेगा, बाकी और कुछ नहीं होगा। एक बात अब और ऐड की गई, however where you fail to furnish within 60 days, he may furnish the same within a further period of 60 days और 60 दिन। हालांकि उसके लिए और एडिशनल फी लगेगी, जो 47 की लग रही थी वो तो लगेगी ही, वो तो रिटर्न लेट की, और यहां पर और एक्स्ट्रा एडिशनल फीस लगेगी आपको। कितनी? 100 रुपए for each day for delay beyond 60 days, 60 दिन के बियॉन्ड जितना गया होगा। तो जिस भी दिन ऑर्डर आया, असेसमेंट ऑर्डर आया, सर्व हुआ आपको, वहां से 60 दिन तक तो हम कोई एडिशनल फी नहीं लेंगे। आप खाली वैलिड रिटर्न भर दो तो आपकी 47 की लेट फीस तो लगेगी, 50 की इंटरेस्ट तो लगेगी, लेकिन कोई एडिशनल फी नहीं लेंगे और विड्रॉ हो जाएगा। समझो 60 डेज हो गए और आपने सिक्सटी फोर्थ डे पे भरा तो भी चलेगा, लेकिन वो जो 4 दिन डिले हुए उसके लिए पर डे का 100 रुपया, 400 रुपया, ये 400 रुपया एक्स्ट्रा देना है आपको, अपार्ट फ्रॉम द 47 की लेट फीस एंड 50 का इंटरेस्ट। लेकिन ये और 60 दिन तक ही मिलेगा, मतलब 60 plus 60 120। For a delay beyond 60 days and in case he furnishes a valid return within such extended period, the said assessment order shall be deemed to have been withdrawn, but 51 की लायबिलिटी और 47 की लायबिलिटी तो कंटिन्यू होगी। ये बात तो आप पहले से भी जानते थे, इसमें कोई बदलाव नहीं है। इसका मतलब अगर हम इसका कंक्लूजन बना दे तो जिस भी दिन सर्विस हुआ ऑफ द ऑर्डर, वहां से पहले था खाली प्लस थर्टी डेज, अब उसकी जगह हो गया है प्लस सिक्सटी डेज और प्लस सिक्सटी डेज, लेकिन ये और प्लस सिक्सटी डेज में एडिशनल फी सामने से भरनी होगी, कोई परमिशन वर्मिशन लेने की जरूरत नहीं है। जनरली आप देखते हो ना, एक्सटेंशन लेने के लिए पूछना पड़ता है ऑथोराइज्ड पर्सन से, ऐसा कुछ नहीं है। एडिशनल फी भरनी है सौ रुपए पर डे की। बस इतना काम आपको पूरा करना है एंड दैट्स इट। आपका सेक्शन नंबर 62 का ऑर्डर विड्रॉ हो जाएगा। ये इतनी सी बात चेंज की गई है, एमसीक्यू में बड़ी रेलेवेंट हो सकती है। थोड़ा सा इंपॉर्टेंट मटेरियल चेंज हो गया ये, क्योंकि टाइम लिमिट के अंदर और एडिशनल फीस कैलकुलेट के क्वेश्चंस आपको इजीली पूछे जा सकते हैं। तो असेसमेंट और रिट में हमारा सिर्फ यही एक चेंज हुआ है। हमारा नेक्स्ट चैप्टर है डिमांड्स एंड रिकवरी। इस चैप्टर में एक बेहद छोटा सा रूल में Amendment किया गया है और वो रूल में Amendment किया गया है with regard to provisional attachment of property. Provisional attachment of property के रिलेटेड आप पहले से इतनी जानकारी रखते हैं, आपको इतना आइडिया है कि जब भी प्रोविजनल अटैचमेंट किया जाता है तो उसके बाद उसे रिमूव करने के लिए कमिश्नर के रिटर्न इंस्ट्रक्शंस लेने होते हैं। जब कमिश्नर रिटर्न इंस्ट्रक्शंस देता है तभी वो जो आपने मूवेबल या इमूवेबल प्रॉपर्टी पे एक एनकम्ब्रेंस क्रिएट किया था, एक प्रोविजनल अटैचमेंट किया था कि तुम इसे सेल नहीं कर सकते, तुम इसे बेच नहीं सकते, वो हटेगा नहीं। तो वो हटाने के लिए आपको रिटर्न इंस्ट्रक्शंस चाहिए कमिश्नर से। अब इस बात में क्या किया गया, ऐसा बोला गया कि या तो अब रिटर्न इंस्ट्रक्शंस चाहिए होंगे या जिस भी दिन प्रोविजनल अटैचमेंट का ऑर्डर पास किया गया होगा ना, वहां से एक साल which ever is earlier, यानी टाइम लिमिट को एक कैप दे दिया कि भाई रिटर्न इंस्ट्रक्शंस दो साल तक नहीं आए, तीन साल तक नहीं आए, तो क्या प्रोविजनल अटैचमेंट रहेगा क्या प्रॉपर्टी का? उसका एक समय सीमा तो होना चाहिए। आप प्रोविजनली अटैच कर रही हो, सामने वाले पे एक बर्डन क्रिएट कर रही हो कि तुम उस प्रॉपर्टी को जो तुम्हारी है उसे बेच नहीं सकते, तो एक रीजनेबल टाइम पीरियड होना चाहिए। तो वो रीजनेबल टाइम पीरियड पे कैप लग जाए, जो नेचुरल जस्टिस है, इसीलिए ये लिमिट में एक एडिशन कर दिया गया। यानी अब आपको इतना ध्यान में रखना है, या तो रिटर्न इंस्ट्रक्शन आएंगे कमिश्नर से, या जिस भी दिन प्रोविजनल अटैचमेंट का ऑर्डर पास किया होगा वहां से एक साल, इन दोनों में से जो भी पहले हो गया तो प्रोविजनल अटैचमेंट रिलीज कर दिया जाएगा। रीड कर लेते हैं फटाफट। Encumbrance on provisionally attached property to be removed upon expiry of period of 1 year in case written instructions not received. भाई एक साल हो गए इंतजार कर रहे थे, रिटर्न इंस्ट्रक्शंस नहीं आया तो removed. It stipulates that in case of provisional attachment, the encumbrance on the said movable or immovable property shall be removed only on the written instructions to that effect. That sub-rule has been amended कि on written instructions होगा या on expiry of period of 1 year from the date of issuance of provisional attachment of property, whichever is earlier किया जाएगा। बस इतनी सी बात। ऑनेस्टली एग्जाम एंगल से ये बेहद ही इररिलेवेंट सा डिस्कशन हो गया, कोई पूछे जाने के चांसेस नेग्लिजिबल हैं, क्योंकि ये रूल तो वैसे भी हम रेगुलर वक्त भी पढ़ते वक्त इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देते कि भाई वो कब रिमूव किया जाएगा, बट क्योंकि Amendment है, एमसीक्यू में आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाए, उस हिसाब से हमें कवरेज करना जरूरी था।
हमारा नेक्स्ट Amendment है अपील एंड रिवीजन के चैप्टर में। बहुत छोटा सा एक बदलाव रूल्स में किया गया है। क्या बदलाव किया गया है? अभी तक आप ये बात जानते थे कि जो अपील करनी होती है वो इलेक्ट्रॉनिकली करनी होती है। gst APL 1 जब एक अग्रीव्ड पर्सन अपील फाइल करता है, tax payer basically, GST APL 3 जब डिपार्टमेंट अपील के लिए फाइल करता है, तो हम जानते थे कि ये इलेक्ट्रॉनिकली फाइल करनी है आपको, मैनुअल का कोई प्रोविजन नहीं था। अब इन्होंने ये जरूरत समझते हुए कि कुछ सिचुएशंस में मैन्युअली हमें अपील अलाउ करना पड़ेगा ड्यू टू सर्टेन डिफिकल्टीज, इन्होंने एक रूल में Amendment कर दिया और कहा कि अब आप मैन्युअली कर सकते हैं अगर दो में से कोई भी एक सिचुएशन सेटिस्फाई हो गई तो, यानी GST APL 1 and GST APL 3, एक टैक्स पेयर वाली और एक डिपार्टमेंट वाली, ये मैन्युअली की जा सकती है। कब? एक पॉइंट तो इन्होंने ऐसा बोला, जब भी नोटिफाई कर दिया गया जाए बाय the commissioner कि आप कर सकते हो, यानी नोटिफिकेशन आएगा और कमिश्नर ने अलाउ किया है कि तुम कर सकते हो तो कर देंगे। या दूसरा, कई बार क्या होता है कि जो डिसीजन या ऑर्डर है जिसके अगेंस्ट मुझे अपील फाइल करनी है वो इलेक्ट्रॉनिकली अवेलेबल नहीं होता, ग्लिचेस की वजह से या किसी ना किसी कारण की वजह से वो इलेक्ट्रॉनिकली अवेलेबल नहीं है हमारे कॉमन पोर्टल पे, हमारे डैशबोर्ड में, एंड क्योंकि वो अवेलेबल नहीं है हम इलेक्ट्रॉनिकली फाइल नहीं कर पा रहे, तो अब अगर इलेक्ट्रॉनिकली फाइल नहीं कर पा रहे तो आप मैन्युअली फाइल कर लीजिए, ये दूसरा ऑप्शन दे दिया गया। एंड then कहा गया कि ऐसी सिचुएशन में प्रोविजनल एक्नॉलेजमेंट इमीडिएटली इश्यू कर दिया जाएगा। उसके आगे की कहानी तो आप जानते ही हो, वो तो सब कुछ वैसी की वैसी ही है कि फिर जब ऑर्डर मिल जाएगा तब करना होगा, तो ऐसा मान लिया जाएगा कि आपने सब कुछ समय पे कंप्लीट कर लिया है, क्योंकि वो ड्यूरेशन होती है ना जिसके अंदर आपको अपील फाइल करना मैंडेटरी है, तो इस वजह से मैनुअल अलाउ कर दिया गया है। इतनी सी बात चेंज हुई है, क्विकली देख लो आप। Facility for filing appeal manually. An appeal against a decision to appellate authority can be filed by the taxpayer or by the department. A proviso have been inserted to the rule. An appeal may be filed manually in APL 1 or APL 3, that is by the aggrieved person or by the department, along with the relevant documents. Only if first या second, commissioner has so notified, या तो आपको नोटिफाई किया है, or the same cannot be filed electronically due to non-availability of the decision or the order to be against. And in such a case, a provisional acknowledgement shall be issued to the appellant immediately. तुरंत आपको प्रोविजनल एक्नॉलेजमेंट इशू कर दिया जाना चाहिए। ये बात अपील एंड रिवीजन में ऐड की गई है। That's it. सो हमारा नेक्स्ट चैप्टर है offences and penalties and ethical aspects under GST. इस चैप्टर में बच्चों कुछ अमेंडमेंट्स हुए हैं जो काफी मटीरियल हैं, काफी इंपॉर्टेंट हैं, इन्हें एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस काफी हाई होंगे। सेक्शन 122 और सेक्शन नंबर 132 दैट इज 132 में कुछ चेंजेस किए गए हैं। 122 में पहले से आपने जो पढ़ा हुआ होता है वो तो है ही 122 सबसेक्शन 1, सबसेक्शन 1A, subsection 2, subsection 3, वो तो सब वैसे ही है, उसमें कोई बदलाव नहीं है। लेकिन एक नया सबसेक्शन इंसर्ट किया गया है 122 1B, और वो पूरा नया सबसेक्शन हमें देखना है कि इसका क्या मतलब है, इसमें क्या कवरेज है। एंड जो सेक्शन 132 आप पढ़ते हैं जिसमें हम अरेस्ट की बात करते हैं कि कुछ लिस्ट ऑफ ऑफेंसेस हैं, वो क्रिमिनल ऑफेंसेस हैं, एंड इतने अमाउंट से एक्सीड किया और इतने अमाउंट तक हुआ तो आपको जेल के दर्शन करने पड़ेंगे। उसकी जो मिनिमम मैक्सिमम पीरियड होती है वहाँ चेंजेस हुए हैं। एंड वहाँ चेंजेस होने की वजह से सेक्शन 138 कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंसेस कि जेल के दर्शन करने से बचना है तो उसके लिए आप बहुत सारी रकम चुका दें और हम आपको जेल में नहीं डालेंगे, उसमें भी कुछ इंपॉर्टेंट बदलाव किए गए हैं, लिमिट्स और कैलकुलेशन के अंदर चेंजेस किए गए हैं। तो ये हमारा एजेंडा है जो हमें कवर करना है। तो फटाफट स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले 122 1B, 122 1B all together new insertion है जो इन्होंने ईसीओ के लिए डाला है, सिर्फ इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स ऑपरेटर के लिए डाला है। और ऐसा कहा है कि अगर ईसीओ इन तीनों में से कोई गलती करता है, इन तीनों में से कोई गलती करता है तो उसके ऊपर हम पेनल्टी लगाएँगे, नोटिस भेजेंगे, फिर ऑर्डर बनाएँगे, जो प्रोसेस होता है वो प्रोसेस फॉलो करेंगे, हम उस पर पेनल्टी लगाएँगे अगर वो इन तीनों में से कोई गलती करता है। अब ये तीनों गलतियाँ आपको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगी, बहुत आसानी से याद हो जाएगी अगर आपने ईसीओ के रिलेटेड जो हमने अमेंडमेंट्स पिछले चैप्टर्स में डिस्कस किए वो कॉम्प्रिहेंसिवली समझ लिए हैं। पिछले चैप्टर्स में ध्यान है हमने क्या क्या ईसीओ के रिलेटेड अमेंडमेंट्स डिस्कस किए थे कि सर एक कॉम्पोजिशन लीवी में डिस्कस किया था सेक्शन 10 सबसेक्शन 1 और सेक्शन 10 सबसेक्शन 2ए में, और वहाँ पे हमने क्या पढ़ा था कि सर कॉम्पोजिशन स्कीम करने वाला अगर किसी ईसीओ के थ्रू गुड्स सप्लाई करना चाहे तो कर सकता है, सर्विसेज सप्लाई नहीं कर सकता। ये Amendment एक हमने देखा था। दूसरा डिस्कशन एक और हमने बड़ा इंपॉर्टेंट देखा था registration and electronic commerce transaction के चैप्टर में कि पहले सर्विसेज जो सप्लाई करते थे थ्रू ईसीओ, उन सर्विसेज वालों को तो आज भी अलाउड है कि वो कर सकते हैं, भले उनका थ्रेशोल्ड अभी तक क्रॉस नहीं हुआ है, मतलब जब तक उनका थ्रेशोल्ड क्रॉस नहीं हो जाता तब तक वो रजिस्ट्रेशन लेने के लिए लायबल नहीं है, एंड डिस्पाइट that वो ईसीओ के थ्रू सप्लाई कर सकते हैं। लेकिन जो गुड्स वाले थे उनके लिए पहले क्या पढ़ते थे हम कि नहीं भाई तुमको तो कंपलसरी रजिस्ट्रेशन लेना ही पड़ेगा, जिसमें Amendment देखा था हमने कि नहीं अब जरूरी नहीं है, एक अनरजिस्टर्ड पर्सन को हम उसके थ्रेशोल्ड तक ऑपरेट करने देंगे, थ्रेशोल्ड के बाद ही उसे रजिस्ट्रेशन लेना है, और वो एक अनरजिस्टर्ड पर्सन गुड्स सप्लाई करना चाहे थ्रू ईसीओ तो कर सकता है, बट बहुत सारी कंडीशंस थी, वो सारी कंडीशन सेटिस्फाई करनी थी। जैसे हम कुछ रिमाइंड करें तो कि कंडीशंस के अंदर हमने कहा था कि भाई ईसीओ तुझे gst आर एट में उसकी डिटेल्स देनी पड़ेगी, तेरे थ्रू वो इंटर स्टेट सप्लाई नहीं कर सकता है, किसी एक स्टेट में ही सप्लाई कर सकता है, ऐसी सारी बातें हमने कंडीशंस में देखी थी। वो सबका अगर आपको स्मरण है तो आपको ये आ गया। क्या लिखा है देखो, ECO who allows the supply of goods or services or both through it by an unregistered person other than a person exempted from obtaining registration by a notification issued under this act. अगर कोई ईसीओ अपने थ्रू सप्लाई होने देता है गुड्स एंड सर्विसेज की किसी अनरजिस्टर्ड पर्सन द्वारा, और वो अनरजिस्टर्ड पर्सन को कोई एग्जेम्पशन नहीं दिया गया है gst कानून में रजिस्ट्रेशन लेने से, तो ये एक ऑफेंस माना जाएगा। क्योंकि सर्विसेज वालों को तो हमने नोटिफिकेशन देखा है, मिला हुआ है, गुड्स वालों को भी अब नोटिफिकेशन मिल गया है, लेकिन गुड्स वालों के अंदर बहुत सारी कंडीशंस हैं, उनको एनरोलमेंट नंबर लेना पड़ता है ना, ये सब कंडीशन सेटिस्फाई हुई होगी तो अगर किसी अनरजिस्टर्ड पर्सन ने ईसीओ के थ्रू सप्लाई किया है तो ईसीओ को कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर ईसीओ इन कंडीशंस को वायलेट करके अगर किसी भी अनरजिस्टर्ड पर्सन की सप्लाई अपने प्लेटफॉर्म से कराता है तो वो ऑफेंस है। दूसरा, allows an interstate supply through it by a person who is not eligible to make such interstate supply. हमने पढ़ा था कि जो कॉम्पोजिशन स्कीम वाले होते हैं वो इंटरस्टेट सप्लाई नहीं कर सकते। और क्या कोई कॉम्पोजिशन वाला जो गुड्स, गुड्स सप्लाई कर रहा है वो ईसीओ के थ्रू सप्लाई कर सकता है? यस, लेकिन कॉम्पोजिशन वाला इंटरस्टेट नहीं कर सकता। अगर आपने किसी कॉम्पोजिशन वाले के थ्रू सप्लाई कराई जो रजिस्टर्ड है, कॉम्पोजिशन स्कीम में है, और इंटरस्टेट सप्लाई करवा दी, तो ईसीओ ऑफेंस में बुक हो जाएगा। आपको किसी ऐसे पर्सन को जो इंटरस्टेट सप्लाई नहीं कर सकता उसे करवानी नहीं थी। सेम बात, कोई कॉम्पोजिशन स्कीम वाला नहीं है, अनरजिस्टर्ड पर्सन है, तो हमने वहां पे भी तो कंडीशन कही थी कि एक अनरजिस्टर्ड पर्सन जो गुड्स सप्लाई करता है, कॉम्पोजिशन स्कीम में नहीं है, वो ईसीओ के थ्रू इंटरस्टेट सप्लाई नहीं कर सकता। अगर वो कर दी ईसीओ ने तो ईसीओ ऑफेंस के लिए बुक हो जाएगा। तीसरा, fails to furnish the correct details in the statement to be furnished in section 52 subsection 4 of any outward supply effected through it by a person exempted from obtaining a registration. Again याद आ जाना चाहिए, जिस पर्सन को रजिस्ट्रेशन लेने से हमने फ्री किया है, हमने कहा था कि उसकी डिटेल्स जीएसटीआर 8 में ईसीओ को देनी होगी, और अगर वो रजिस्टर्ड है तो जीएसटीआर 8 के थ्रू डिटेल्स जाती है तो उसके ई कैश लेजर में दिखेगी। ये बात हमने कवर की थी, जो टीसीएस का आपका रिटर्न होता है। तो यहां पर ये बोल रहे हैं कि अगर कोई अनरजिस्टर्ड पर्सन जिसे रजिस्ट्रेशन लेने से हमने माफ किया है, उसकी कोई सप्लाई है और वो सप्लाई के रिलेटेड जो डिटेल्स फर्निश करनी है वो ईसीओ ने नहीं की, तो ईसीओ के लिए ऑफेंस बुक कर दिया जाएगा। ये तीन सिचुएशन क्रिएट इसलिए की गई क्योंकि कई पैरेलल अमेंडमेंट्स ईसीओ के चैप्टर में हमने देखे। Shall be liable to pay a penalty of 10,000 rupees और an amount equivalent to the amount of tax involved had such supply been made by a registered person other than a person paying tax under section 10, whichever is higher. ये क्या बोल रहे हैं कि समझो ये ऑफेंस के अंदर कोई एक पर्टिकुलर वैल्यू ऑफ सप्लाई के रिलेटेड ऑफेंस हुआ है। समझो वैल्यू ऑफ सप्लाई थी 10 लाख और 10 लाख पे जो नॉर्मल रजिस्टर्ड पर्सन gst लगाता उस पे कॉम्पोजिशन वाला नहीं, वो 18 टका होता। तो 10 लाख पे अगर 18 टका लगाता तो कितना होता? एक लाख अस्सी हजार। ये एक लाख अस्सी हजार का amount will be equal to the penalty amount और 10,000 which ever is higher. तो 10,000 तो फिक्स है, वो तो एब्सोल्यूट है। उसके अलावा 10 लाख की वैल्यू थी, 10 लाख पे 18 टका gst था, तो सीजीएसटी कितना हो जाएगा? 9 टका। ये 10 लाख पे जो 9 टका है वो हो गया 90,000। इन दोनों में से विच एवर इज हायर, तो पेनल्टी कितने की हो जाएगी? 90,000 की हो जाएगी। देखो ध्यान में रखना, ये सीजीएसटी एक्ट में लिखा है। सीजीएसटी एक्ट में वैसे ये बात आपको पता है क्योंकि पेनल्टीज आप निकालते ही हो, तो सीजीएसटी की पूछी है या आईजीएसटी की पूछी है वो इंपैक्ट होगा। आपको एग्जाम में यही दो पूछ सकते हैं, एसजीएसटी तो पूछ नहीं सकते ना क्योंकि एसजीएसटी तो सिलेबस का पार्ट नहीं होता। तो ये सीजीएसटी के हिसाब से निकाली, इसलिए मैंने देखो 18 टका बोल के 9 ही किया क्योंकि ये तो सीजीएसटी का सेक्शन है ना। सीजीएसटी की पेनल्टी डिटरमाइन कर रहे हैं हम, एसजीएसटी की पेनल्टी तो एसजीएसटी एक्ट बताएगा उस रिस्पेक्टिव स्टेट या यूनियन टेरिटरी का। अगर आईजीएसटी एग्जाम में आता है तो फिर आप क्या बोलते हैं, इसे डबल कर देते, डबल डबल कर देते मतलब 10,000 का हो जाएगा 20,000 और 10 लाख का हो जाएगा 18 टका और डबल अमाउंट आएगी अगर आईजीएसटी एग्जाम में पूछा तो। सीजीएसटी पूछा तो बड़ा सिंपल किया आपने क्योंकि सीजीएसटी के अंदर 10,000 लिखा है और 10 लाख इंटू 9% सीजीएसटी वाला पोर्शन उठाया है हमने। तो अगर किसी ईसीओ ने अपने थ्रू सप्लाई कराई है और वो सप्लाई 10 लाख की है जो इसमें ऑफेंस हो गई क्योंकि वो सप्लाई किसी अनरजिस्टर्ड पर्सन की थी या इंटर स्टेट सप्लाई करवा दी या फिर उसकी डिटेल्स फर्निश नहीं की, तीनों में से कुछ भी, तो उस 10 लाख पे समझो 9 टका रेट थी, 9 प्लस 9, तो 10 लाख पे 9 टका 90,000 और 10,000 which ever is higher 90,000 की पेनल्टी उस ईसीओ को फेस करनी पड़ेगी। That's it. ये हमारा 122 1B का डिस्कशन कंप्लीट हो जाता है। ध्यान रखना, सीजीएसटी पूछा हो तो इतना ही करना, आईजीएसटी पूछा हो तो अमाउंट को डबल कर देना। एग्जाम में ये केयरफुल रहना, ये पूरे पेनल्टी चैप्टर के लिए होता है, कोई स्पेसिफिक पॉइंट के लिए हम नहीं कह रहे, ये तो आपको बेसिक पता है। अब आ जाते हैं दूसरे Amendment पे, सेक्शन 132। देखो सेक्शन 132 में Amendment क्या हुआ है वो तो कवर करेंगे ही, ये भी कवर कर लेते हैं पूरा सेक्शन 132 क्या है, ज्यादा बेटर रहेगा, ब्रीफ में कवर कर लेते हैं, रिवीजन भी हो जाएगा हमारा क्योंकि बीच बीच में चेंजेस हुए हैं तो कंफ्यूजन होगा कि सर बदला क्या, तो हम पूरा फ्रेश क्या हो गया है वही डिस्कस कर लेते हैं। सेक्शन 132 सबसेक्शन 1 में कहा है अगर आप A B C D E F G H I J K L ये लिस्ट जो सब 122.1 में भी लिखी हुई है, 122.1 में सिविल ऑफेंसेस कवर्ड है जिसके लिए पेनल्टी 10,000 और tax evaded whichever is higher हम देखते ही हैं। उनमें से 12 छांट के 12 यहां लिखी हुई है और यहां लिख के बोला है ये सब के लिए आप क्रिमिनली लायबल हो, यानी ये सब में आपको जेल हो सकती है। तो इन्होंने 12 जो लिखी है उसमें सबसे पहले क्या लिखी है, सप्लाई किया पर इनवॉइस ही इशू नहीं किया। बताओ, इनवॉइस ही नहीं बनाया और सप्लाई कर दिया आपने, जुर्म। दूसरा, इनवॉइस बनाया पर सप्लाई नहीं किया, ये बहुत होता है gst में, सबसे बड़ा फ्रॉड ही यही है कि भाई बिल बना दिया, उस पर gst लगा दिया, सामने वाले को क्रेडिट मिल जाएगा और सप्लाई तो तुमने की ही नहीं। जनरली बिल कौन बनाता है, जिसके पास बहुत सारा आईटीसी पड़ा होता है, तो पेबल आए तो भी दिक्कत नहीं है। और ये बिल कौन लेता है, रेसिपिएंट कौन होता है, जिसका पेबल बहुत बड़ा होता है और आईटीसी होता नहीं, तो उसको आईटीसी मिल जाता है। इससे दोनों का फायदा हो जाता है, चूना सिर्फ सरकार को लगता है। यह सबसे बड़ा फ्रॉड इन्होंने क्लियरली बोला हुआ है कि इशू किया जिससे गलत आईटीसी ले लिया, रॉन्गफुल आईटीसी। आईटीसी लिया यूजिंग इनवॉइस और bill referred to in clause B. तो ऊपर बी में क्या कवर किया है, जिसने इशू किया, और सी में क्या कवर किया है, जिसने उसके बेसिस पे आईटीसी लिया। दोनों, दोनों फंसेंगे। Collects any amount as tax but fails to pay to the government within a period of 3 months. आपने कोई चीज gst के नाम पे ली किसी से और 3 महीने हो गए ड्यू डेट से और आपने उसे सरकार को नहीं पे की, इवेड किया टैक्स या फ्रॉडलेंटली रिफंड ले लिया, रिफंड आपने गलत तरीके से लिया जो आपके ऊपर ए से डी में कवर्ड नहीं है। फॉल्सिफाई किया या फेक अकाउंट्स या डॉक्यूमेंट्स बनाए, ये सब में कोई चेंजेस नहीं है जितने आपने बातें देखी। नेक्स्ट में क्या हुआ, एक पॉइंट पढ़ते थे आप कि आपने किसी ऑफिसर को अपना धर्म निभाने से रोका। उसका धर्म क्या है, उसकी ड्यूटी। एक ऑफिसर अपना काम करना चाहता था, आपने उसको उसका काम करने नहीं दिया। जैसे फॉर एग्जांपल ऑफिसर आपके, अ, प्रीमाइसिस पे आया था इंस्पेक्शन करने, लेजिटिमेट तरीके से प्रोसीजर फॉलो करके, और जब ऑफिसर अपना काम कर रहा है तो आप उसको कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं, आप ऑब्स्ट्रक्ट कर रहे हैं, उसके रोक रहे हैं। वो किसी रूम में इंस्पेक्शन करने जाना चाहता है, आप जाने नहीं दे रहे हैं, चाबी नहीं दे रहे हैं, यानी उसके लीगल राइट्स में जो है, उसकी ड्यूटीज में, वो आप उसे करने नहीं दे रहे। ये क्रिमिनल ऑफेंस में था, अब नहीं है। ऑफेंस है अभी भी, ये सिविल ऑफेंस है, पर ये क्रिमिनल ऑफेंस नहीं है, इसके लिए जेल में नहीं डालेंगे यार तुमको। ऑफिसर को काम नहीं करने दिया, जेल में डाल देंगे, पहले डाल सकते थे, अब नहीं डालेंगे। Next, acquires possession of or concerns himself with transporting, removing, depositing वगैरह वगैरह वगैरह। आपको पता है कि कोई चीज चोरी का माल है, लायबल टू कॉन्फिस्केशन है, फिर भी सहयोग करते हो, सेकेंडरी पार्टी जो मदद करती है, ट्रांसपोर्टर, वेयरहाउस वाला या जो भी, receives or is in concerned with the supply which he knows are liable for contravention of any provision. किसी कानून के रिलेटेड कुछ तोड़ा गया है, किसी पर्टिकुलर चीज के रिलेटेड, फिर भी तुमने वो सामान रिसीव कर लिया। इस तरीके के ऑफेंस को भी क्रिमिनल ऑफेंस बोला है।
Tampers or destroy any material evidence, amendment. पहले ये क्रिमिनल ऑफेंस था, अब नहीं है। मटेरियल एविडेंस टैंपर करना या डिस्ट्रॉय करना is not a criminal offence, it is a civil offence. Fails to supply any information which is required to supply, कोई इंफॉर्मेशन सप्लाई करनी थी वो नहीं की, या फॉल्स इंफॉर्मेशन सप्लाई की, ये भी क्रिमिनल ऑफेंस अब नहीं है। अटेम्प्ट्स टू कमिट और अबेट्स द कमीशन, करने की कोशिश की, किया नहीं, करने की कोशिश की या जो कर रहा था उसकी मदद की, तो वो लास्ट पॉइंट में कवर हो जाएगा। कौन से वाले? A to F and H and I, क्योंकि बाकी डिलीट हो गए ना, जी, जे और के डिलीट हो गए, जी, जे और के डिलीट हो गए, तो बाकी सारे, इसीलिए ऐसे लिखा है ए टू एफ तक जाएंगे, फिर जी नहीं है, फिर एच और आई, फिर जे और के नहीं है। तो पहले हम यहां बोलते थे सारे हैं, अब सारे की जगह आप क्या बोलोगे भाई जो जो है उन्हीं को ना, जो है ही नहीं उनकी बात कैसे करेंगे अब हम। इसका मतलब पहले जो आप लिस्ट ऑफ ऑफेंसेस पढ़ते थे उस लिस्ट ऑफ ऑफेंसेस में से तीन डिलीट कर दिए हैं। तीन, ऑब्स्ट्रक्ट करना, टैंपर करना, फॉल्स इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना या कोई इंफॉर्मेशन प्रोवाइड ही ना करना, ये तीनों डिलीट कर दिए। अब ये क्रिमिनल ऑफेंस नहीं है, इनके लिए आपको जेल दर्शन नहीं कराएंगे, पेनल्टी लगेगी, जेल दर्शन नहीं कराएंगे, इनको हटा दिया गया है। या इन तीनों को छोड़ के किसी और ऑफेंस को कोशिश करना करने की या मदद करना में जेल दर्शन हो सकता है। ये पहली बात आपको समझ आ गई होगी पूरी लिस्ट के साथ साथ। मैंने लिस्ट ब्रीफ में डिस्कस की, बहुत डिटेल में नहीं डिस्कस की, एक आइडिया लग गया क्योंकि आपको लिस्ट का तो आइडिया था ही। अब उसके बेसिस पे आगे भी क्या किया इन्होंने, एनीवन who commits और causes to commits and raises the benefit of any of the above offences, any of the above offences, आपने ऊपर जो भी ऑफेंसेस पढ़े सारे के सारे ऑफेंसेस जो डिलीट हो गए वो तो डिलीट हो गए, वो तीन नहीं, उसके अलावा जो बाकी सारे ऑफेंसेस पढ़े उसमें लिखा है अगर टैक्स इवेट किया है या आईटीसी रॉन्गली अवेल यूटिलाइज किया है या रिफंड रॉन्गली लिया है, इनमें से किसी भी ऑफेंस की वजह से ऐसा किया है आपने और वो जो अमाउंट इन्वॉल्व है वो पांच करोड़ से ज्यादा है या दो करोड़ से ज्यादा है पर पांच करोड़ तक है, तो मैक्सिमम पांच साल तक की जेल या मैक्सिमम तीन साल तक की जेल होगी विद कोर्ट फाइन। कोर्ट की फाइन, पेनल्टी अलग, 122 की जो पेनल्टी होती है वो अलग, कोर्ट की फाइन जो लगेगी वो अलग, वो भी लगेगी। मैक्सिमम, मैक्सिमम क्यों बोल रहा हूं क्योंकि आप जानते हैं मिनिमम क्या है, छह महीने, मिनिमम छह महीने होता है। हालांकि अगर आपके पास स्पेशल एंड एडिक्वेट रीजन होते हैं तो फिर उस केस में रीजंस रिकॉर्ड करके छह महीने से कम हो सकता है, बट आइडियली छह महीने हम बोलते हैं, मतलब मिनिमम छह महीने की जेल होगी, मैक्सिमम पांच साल तक की होगी अगर अमाउंट इन्वॉल्व पांच करोड़ से ऊपर है। मिनिमम छह महीने की होगी, मैक्सिमम तीन साल की होगी अगर अमाउंट इन्वॉल्व दो करोड़ के ऊपर है बट पांच करोड़ तक है। तो सर अगर अमाउंट इन्वॉल्व दो करोड़ के नीचे है तो, अमाउंट इन्वॉल्व दो करोड़ तक है तो, तो जेल नहीं होगी, तो हम आपको जेल में नहीं डालेंगे। हमने कहा कि ये सारे ऑफेंसेस में से अमाउंट इन्वॉल्व दो करोड़ से ज्यादा है पर पांच करोड़ तक है या पांच करोड़ से ज्यादा है तो मिनिमम मैक्सिमम हमने बता दिया।
अब इन्होंने एक नया पॉइंट डाला है। अब नया पॉइंट आपको बोल्ड में दिया है, issuance of invoice without supply in violation leading to use utilization of ITC। ये पॉइंट आपने ऊपर ऑफेंसेस में पढ़ा था ना, ये लिस्ट में से कौन सा ऑफेंस था? बी। बी इन्होंने यहां पर बी वाला मेंशन किया है, सिर्फ बी वाला, सिर्फ बी वाला। और उसके लिए क्या बोला है, अगर अमाउंट इन्वॉल्व एक करोड़ से ज्यादा है पर दो करोड़ तक है तो मैक्सिमम आपको एक साल तक की जेल हो सकती है, मिनिमम छह महीने की। अब सुनना मेरी बात बड़ी ध्यान से, ये बहुत क्रिटिकल है, एमसीक्यू में या क्वेश्चन में आराम से बनाया जा सकता है। क्या पोजीशन हो गई, ये तीन बातें, ये दो बातें पढ़ा के आपको क्लियर कर देता हूं। जो सारे ऑफेंसेस हैं उसमें से तीन डिलीट हो गए, उसको तो भूल जाओ, उसमें तो जेल हो ही नहीं सकती, whatever is the amount involve उसको भूल जाओ। अब जो जितने भी लिखे हुए ऑफेंसेस थे उनमें से खाली बी ऑफेंस को बाहर निकालो, खाली बी ऑफेंस को, that is मैंने इनवॉइस या बिल ऑफ सप्लाई बनाया, इनवॉइस बनाया और उसके बेसिस पे सामने वाले ने रॉन्गली आईटीसी ले लिया क्योंकि मैंने सप्लाई तो किया ही नहीं था, मैंने तो खाली इनवॉइस बनाया था। इस ऑफेंस के करने पे अगर अमाउंट इन्वॉल्व एक करोड़ तक है तो जेल नहीं होगी, एक करोड़ के ऊपर है दो करोड़ तक है तो मैक्सिमम एक साल की जेल होगी, दो करोड़ के ऊपर है पांच करोड़ तक है तो मैक्सिमम तीन साल की जेल होगी, और पांच करोड़ के भी ऊपर है तो मैक्सिमम पांच साल की जेल होगी। मिनिमम तो हर जगह छह महीने, रीजंस हुए तो उससे कम भी हो सकता है, which the court will record, fine तो है ही। अगर ये बी वाला ऑफेंस नहीं है, बी के अलावा वाले बाकी सब है, तो दो करोड़ तक है तो तो है ही नहीं जेल। दो करोड़ के ऊपर पांच करोड़ तक तीन साल मैक्सिमम, पांच करोड़ के ऊपर पांच साल मैक्सिमम। I hope आपको समझ आ गई होगी बात। ये वाली बात सिर्फ बी के लिए है, ये दो करोड़ वाली लिमिट एक करोड़ से ऊपर दो करोड़ वाली सिर्फ बी के लिए है, बाकी बी के लिए ऊपर वाले भी है, ये ऑल के लिए है। ये जो दो करोड़ के ऊपर पांच करोड़ तक और पांच करोड़ के ऊपर वाले, ये ऑल के लिए है, और सिर्फ ये एक करोड़ दो करोड़ वाली बात बी के लिए है। फिर इन्होंने क्या बोला, falsification of information with an intent to evade tax or abating the commission of the said offense। अगर ये वाली गलती है, फॉल्सिफिकेशन ऑफ इंफॉर्मेशन, आपने गलत इंफॉर्मेशन फॉल्सिफाई यानी एफ वाली, एफ, एफ, क्लॉज एफ, तो मैं यहां क्लियरली लिखता हूं क्लॉज एफ, तो उस केस में क्या बोला है, अमाउंट इन्वॉल्व नहीं देखेंगे हम, अमाउंट इन्वॉल्व नहीं देखेंगे, छह महीने की मैक्सिमम जेल हो सकती है आपको, मिनिमम कुछ नहीं है इसमें, मैक्सिमम छह महीने की जेल हो सकती है विथ फाइन और बोथ, और और ऊपर देखना एंड एंड था, या और विथ फाइन और विथ बोथ, दोनों भी हो सकते हैं, दोनों में से कोई एक भी हो सकता है। मैक्सिमम छह महीने की जेल होगी या मिनिमम की कोई बात नहीं है। ये क्लॉज एफ के लिए है, क्लॉज एफ के लिए। अगेन समझना, क्लॉज एफ वाले में आपको irrespective of the amount involved jail हो सकती है मैक्सिमम छह महीने की। दो करोड़ के ऊपर गए पांच करोड़ तक है तो मिनिमम छह महीने मैक्सिमम तीन साल, और पांच करोड़ के ऊपर गए तो मिनिमम छह महीने मैक्सिमम पांच साल, क्योंकि ऊपर ऑल में तो आ ही गया ना एफ।
बट अगर एफ नहीं है बी है, तो बी में अमाउंट देखोगे, अमाउंट एक करोड़ के ऊपर है, दो करोड़ तक है तो मैक्सिमम एक साल, दो करोड़ के ऊपर गया तो तीन साल, पांच करोड़ के ऊपर गया तो पांच साल। और अगर बी और एफ नहीं है, बी और एफ है ही नहीं, तो फिर सिर्फ ऊपर ऑल वाला पढ़ रहे हो, ऑल वाला पढ़ रहे हो तो उसके अंदर क्या बोला है, दो करोड़ के ऊपर गया तो तीन साल, पांच करोड़ के ऊपर गया तो पांच साल, सिंपल। फिर क्या बोला है, for second and every subsequent offence under section 132। भाई पहली बार करते हो ना तो इतनी कहानी है, पहली बार जीवन में पहली पहली बार कोई ऑफेंस किया है, अगर दूसरी बार या उसके बाद तीसरी चौथी बार करते हो तो तुम्हें तो आदत हो चुकी है, अभी तो आदत हो चुकी है तुम्हें, लिमिट विमिट जाने दो, कोई भी ऑफेंस जितने भी तुमने ऊपर पढ़े वो अगर उनमें से कोई भी दूसरी बार किया है तो लिमिट विमिट जाने दो, तुम मैक्सिमम पांच साल के लिए जाओ विथ फाइन, और मिनिमम छह महीने तो है ही, मिनिमम छह महीने तो है, मतलब अमाउंट मिलवा भूल जाना। फिर समरी कर दूं फटाफट, वैसे तो हो गया होना चाहिए अभी तक क्लियर, फिर भी एक बार इसको एकदम क्लियरली समझ लो। एफ वाला है, फॉल्सिफाई किया information with an intent to evade और अबेट किया उसको, तो मैक्सिमम छह महीने तक की जेल और फाइन और बोथ और हो सकती है, ओ आर और फाइन और बोथ हो सकता है, अमाउंट देखना ही नहीं है, पहली बार की बात कर रहा हूं मैं अभी। अमाउंट दो करोड़ के ऊपर चल गया, पांच करोड़ तक है तो मिनिमम छह मैक्सिमम तीन, पांच करोड़ के भी ऊपर चला गया तो मिनिमम छह मैक्सिमम पांच। अगर क्लॉज बी वाला है ऑफेंस, इनवॉइस इशू कर दिया, सप्लाई नहीं किया, सामने वाले ने उसके बेसिस पे आईटीसी रॉन्गली ले लिया, तो उस केस में अमाउंट एक करोड़ के ऊपर है, दो करोड़ तक है तो मिनिमम छह मैक्सिमम एक, दो करोड़ के ऊपर है पांच करोड़ तक है तो मिनिमम छह मैक्सिमम तीन, और पांच करोड़ के भी ऊपर है तो मिनिमम छह मैक्सिमम पांच, कोर्ट फाइन तो है ही हर जगह। अगर क्लॉज बी और क्लॉज एफ को छोड़ के कोई भी और ऑफेंस है पहली बार, तो अमाउंट इन्वॉल्व अगर दो करोड़ के ऊपर गया पांच करोड़ तक है तो मिनिमम छह मैक्सिमम तीन, और पांच करोड़ के ऊपर चला गया तो मिनिमम छह मैक्सिमम पांच, कोर्ट फाइन तो है ही। एंड इनमें से कोई भी ऑफेंस दूसरी बार कर रहे हो या सब्सिक्वेंट कर रहे हो तो फिर मिनिमम छह मैक्सिमम पांच, फाइन तो है ही, अमाउंट नहीं देखनी, इतना रहेगा ही, कोई भी ऑफेंस करो फिर ऊपर से लेके नीचे तक। That's it. ये हमने कवरेज किया, यहां पर आपको ये चीज एक्सप्लेन की हुई है, बाकी हमने कवर कर लिया है। बाकी आप जानते हो कि एक पर्सन को प्रोसिक्यूट नहीं कर सकते जब तक कमिश्नर का प्रीवियस सैंक्शन ना हो। 132 का Amendment हो गया, पर 132 के साथ पैरेलली हमें 138 कंपाउंडिंग में आना होगा, और इसी के लिंक से 138 कंपाउंडिंग में क्या चेंजेस हुए हैं वो भी देखने होंगे, क्योंकि उसका रिस्पेक्टिव रूल रूल 162 भी अमेंड किया गया है। रूल 162 के अंदर क्या बोला है कि पहले ऐसा लिखा था कि ये कमिश्नर कंपाउंडिंग अलाउ कर देगा अगर उसने कोऑपरेट किया है and full and true disclosure किया है। कोऑपरेट भी करना है and full and true disclosure करना है, दोनों बातें पूरी होनी चाहिए।
ऐसा पहले लिखा था, आपको पता है ये बात कि हाँ सर दोनों बातें पूरी होनी चाहिए तभी कंपाउंडिंग होती है। अभी आप कंपाउंडिंग का मतलब तो जानते ही हो सर, gst की चोरी की है जेल में डाल रहे हो, अरे वहाँ लुटेरे रहते हैं, मैं तो gst की चोरी की है, वहाँ तो किडनैपर्स, रेपिस्ट ऐसे लोग रहते हैं, मर्डरर्स, सर मैं क्या मुँह दिखाऊँगा जेल में जाके, वहाँ जेल में बैठे होंगे सर सब बड़े-बड़े कारनामे करने वाले लोग, और मैं जाके बोलूँगा मैं gst चोरी करके आया, कैसा सर, क्या इज्जत रह जाएगी मेरी। इसीलिए आप ऐसे ऑफेंसेस में कंपाउंडिंग करा सकते हैं, इधर बिफोर और after the institution of the proceeding. Proceeding शुरू होने के पहले भी या प्रोसीडिंग शुरू होने के बाद भी करा सकते हैं कंपाउंडिंग, जिसके लिए कुछ कंडीशंस है, और वो कंडीशन क्या पड़ी हुई है आपने, इधर कोऑपरेट करना चाहिए and full and true disclosure करना चाहिए। अब Amendment क्या किया गया, Amendment करके बोला गया ये कोऑपरेशन नहीं चाहिए तेरा, मतलब तूने पहले प्रोसीडिंग में कोऑपरेशन नहीं भी किया होगा ना, कोई बात नहीं, खाली अब फुल एंड ट्रू डिस्क्लोजर करना तो कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या लिखा है, The first condition prescribed has been relaxed. Now the compounding application can be accepted only if the application has made full and true disclosure. क्योंकि ये जो कोऑपरेट करने वाली बात है, बड़ी सब्जेक्टिव बात थी ना। अभी कोऑपरेट करना क्या होता है, मैं आपके लिए amendment lecture डाल रहा हूँ तो मैं आपके साथ कोऑपरेट कर रहा हूँ या नहीं। कोई बोलेगा सर खाली amendment lecture ही तो डाल रहे हो, सब कुछ डालते तो उसे बोलते कोऑपरेट करना। कोऑपरेशन का तो क्या मतलब हुआ, कोई उतना भी कोऑपरेट मान लेगा। तो मैंने ड्यूरिंग द प्रोसीडिंग्स कोऑपरेट किया या नहीं, उसको जस्टिफाई कैसे करेंगे, इसीलिए उन्होंने उसको रिलैक्स ही कर दिया, बोले इसको जाने दो, फुल एंड ट्रू डिस्क्लोजर किया है काफी है। एक बात। दूसरी बात, सेक्शन 132 बोलता है कि अमाउंट कितना होगा वो हम प्रिस्क्राइब करेंगे, और अब जो प्रिस्क्राइब किया है उसमें Amendment है, जो मिनिमम मैक्सिमम आप पढ़ते थे वो मिनिमम मैक्सिमम चेंज करके बोल दिया है पच्चीस टके ऑफ द टैक्स से कम नहीं होना चाहिए एंड सौ टके ऑफ द टैक्स से ज्यादा नहीं होना चाहिए। रेंज हो गई अभी 25% टू 100% ऑफ टैक्स, ये रेंज है, ये मिनिमम मैक्सिमम है। पुरानी वाली भूल जाओ, भूल जाओ, है ही नहीं वो, भूल जाओ उसको, 25% टू 100%। और उसके बाद ये नहीं बोला कि बस हो गया 25% टू 100%, बोला अब हम प्रिस्क्राइब करेंगे, और प्रिस्क्राइब करके रूल 162 के अंदर पूरा आपको डिटेल में बताया है। क्या बताया है, clause A, clause C, clause D और क्लॉज ई के लिए। अभी आपने सारे पढ़े ना क्लॉज वाइज, उसमें से ए, सी, डी और ई के लिए, इनके लिए इन्होंने ऐसा बोला है अप टू 75% और 50% which ever is higher. इसका मतलब clause A, clause C, clause D, clause E के लिए जो अगर ऑफेंस आपने किया है उसमें जो अमाउंट इन्वॉल्व है वो 5 करोड़ से ज्यादा है, 5 करोड़ से ज्यादा, क्योंकि 132(1) इस 5 करोड़ से ज्यादा, या 2 करोड़ से ज्यादा है पर 5 करोड़ तक है, तो जो मैक्सिमम है वो पिचहत्तर टका होगी और जो मिनिमम है वो पचास टका होगी। एंड सिमिलरली यहां पर जो मैक्सिमम है वो साठ टका होगी और जो मिनिमम है वो चालीस टका होगी। मैक्सिमम मिनिमम क्लियरली बता दिए ऑफेंस ए, सी, डी और ई के लिए depending upon the amount involved. B नहीं बोला, हाँ बी के लिए अलग से डिस्कशन करेंगे हम, बी नहीं बोला। बी के लिए क्या अलग से डिस्कशन करोगे? अरे बी के लिए तो आप जानते हो, क्या जानते हैं सर हम बी के लिए? अरे बी वाला ऑफेंस कंपाउंड नहीं हो सकता, बी वाला ऑफेंस कंपाउंड ही नहीं हो सकता, तो वो यहां कैसे लिखेंगे वो, इसीलिए बी स्किप हो गया। B offence can not be compounded. And B के अलावा जो बाकी ऑफेंसेस होते हैं, बाकी ऑफेंसेस वो पहली बार करते हो जीवन में तो कंपाउंड होते हैं, दूसरी बार करते हो तो कंपाउंडिंग नहीं होती है। यानी ये सब जो आपने किया होगा कांड, वो जीवन में पहली बार किया होगा, it is your first offence, इसीलिए कंपाउंडिंग का मौका मिला है, वो भी सारे क्लॉजेस लेकिन बी को छोड़ के। बी क्लॉज में तो कंपाउंडिंग होती नहीं है, पहली दूसरी तीसरी जितनी बार कर लो होती ही नहीं है, बाकी सब में फर्स्ट टाइम कंपाउंडिंग होती है। इसके अलावा भी आप जानते हैं अगर किसी कोर्ट ने कन्विक्ट कर दिया है तो भी कंपाउंडिंग नहीं होती है, किसी और लॉ में प्रोसिक्यूशन हो रहा है तो भी यहां कंपाउंडिंग नहीं होती है, उस लॉ के तहत आपको जेल जाना पड़ेगा, इंडियन पीनल कोड में या कहीं और बुक हो गए तो। ये बातें आप जानते हो, इसीलिए बी नहीं है यहां। बी कैसे हो सकता है यहां? बी का तो सवाल ही नहीं उठता। A C D E depending upon the amount, min max है पचास टका, पचहत्तर टका, चालीस टका, साठ टका। एफ वाला ऑफेंस है, एच वाला ऑफेंस है या आई वाला ऑफेंस है, ये ऑफेंसेस हैं। तो बोला है कुछ भी हो पच्चीस टका ही है, पच्चीस टका है, फिक्स बोल दिया, मिन मैक्स नहीं, पच्चीस टका है। फिर क्या बोला है, अगर अटेम्प्ट किया होगा या अबेट किया होगा, अटेम्प्ट है या अबेट है, किया नहीं है आपने, तो उस केस में भी पच्चीस टका पच्चीस टका ही है, twenty five percent twenty five percent, easy है याद रखने के लिए। तो मैं कहता हूं ऐसा याद रखो ना, बी तो हो ही नहीं सकता, हर केस में पच्चीस टका है। ऑफेंस ए, सी, डी और ई में पांच करोड़ के ऊपर जाने पे पचास टका से पिचहत्तर टका, दो करोड़ से ऊपर पांच करोड़ तक चालीस टका से साठ टका, बस इतना ध्यान में रखना है, आपका काम हो जाएगा। ये प्रिस्क्राइब किया गया है कंपाउंडिंग ऑफ ऑफेंस के रिलेटेड, जिसके साथ हमने सारे ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज के अमेंडमेंट्स कवर किए। तो क्या क्या कवर किया एक बार फटाफट अगर हम देख लें उसे क्विकली, तो सबसे पहले सर 122 1 बी ऐड हुआ, 10,000 और tax evaded whichever is higher, वो देख लिया, तीन इश्यूज किए ईसीओ ने तो फंसेगा। फिर क्या देखा हमने सर, 132 देखा, 132 में तीन ऑफेंसेस डिलीट हो गए, तीन ऑफेंसेस डिलीट तो हुए ही, उसके अलावा जो क्लॉज बी था ना, उस क्लॉज बी के लिए एक और लिमिट आ गई, एक करोड़ से दो करोड़ वाली। बाकी सब वैसे ही है, बाकी कोई चेंज नहीं हुआ है, सिर्फ वो एक ही आई पर हमने डिस्कस पूरा कर लिया। एंड then compounding के अंदर 138 के अंदर बोल दिया कोऑपरेट नहीं भी किया होगा तो चलेगा, फुल एंड ट्रू डिस्क्लोजर कर, एंड जो मिनिमम मैक्सिमम है वो 25 टके से 100 टका होगा जिसको हम प्रिस्क्राइब करेंगे। प्रिस्क्राइब करके बता दिया बी वाला ऑफेंस तो कंपाउंड होता ही नहीं है, तो क्या प्रिस्क्राइब करें, बाकी सब होते हैं, बाकी सब में 25 टका है, what ever is the amount, लेकिन सिर्फ चार ए सी डी और ई के अंदर क्या होगा, 50 से 75 if the amount involve is more than 5 crore, and 40 से 60 if the amount involve is more than 2 crore but up to 5 crore. ये हमारे सारे अमेंडमेंट्स कंप्लीट हो गए ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज चैप्टर के। हमारा नेक्स्ट चैप्टर है मिसेलेनियस प्रोविजंस। ये हमारा एकदम एंड का डिस्कशन होता है मिसेलेनियस का चैप्टर, जिसमें हम थोड़ा सा थियरी कंटेंट पढ़ते हैं gst में, और ये थियरी कंटेंट का एग्जाम में एक लिमिटेड वेटेज होता है। कभी कभार घूमते फिरते इसमें से 3-4 मार्क के क्वेश्चंस आ जाते हैं, जैसे वो जो नेशनल एंटी प्रॉफिटियरिंग अथॉरिटी है, जिसे अब हम कंपटीशन कमीशन को सौंप चुके हैं पूरा का पूरा रिसेंटली। तो ये जो कंपटीशन, अ, कमीशन है, जो कंपटीशन एक्ट के तहत वर्क करता है, उसके रिलेटेड कुछ थियरी वगैरह जो दी हुई है, जो हमने देखी होती है, वो सब कभी कभार पूछ ली जाती है। तो मिसलेनियस में कई सेक्शंस है लास्ट लास्ट के, जिसमें एक नया सेक्शन ऐड किया गया है, सेक्शन 158A, एंड उसके लिए एक नया रूल ऐड किया गया है, रूल 163। तो एक separate all together new introduction है जो हमें डिस्कस करना है, जानकारी में रखना है, क्योंकि एग्जाम में ये थियरी में पूछा जा सकता है, एकदम सिंपल थियरी। यानी आपको सीधे बोल दिया जाएगा कि भाई explain the provisions of 158A, जिसका टाइटल क्या है, contest based, consent based sharing of information. Information share करने का कॉन्सेंट बेस्ड तरीका, उसे यहां पर कवर किया गया है। है क्या, थोड़ा सा ब्रीफ में लॉजिक बता देता हूं, फिर कंटेंट देख लेते हैं ताकि थोड़ा सा याद करना आसान हो जाए। मैं एक रजिस्टर्ड पर्सन हूं gst में, और मेरा किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में कोई बैंक अकाउंट है जिससे मैं कोई लोन वगैरह ऑब्टेन करना चाहता हूं, लोन वगैरह लेना चाहता हूं, तो उसको मुझे बहुत सारी डिटेल्स देनी होती है, मेरी सारी फाइनेंशियल डिटेल, सेल्स क्या है, रेशियोज क्या है, बहुत कुछ देना पड़ता है मुझे। जो देने के बाद वो अप्रूवल वगैरह करेंगे, उनकी डॉक्यूमेंटेशन टीम होगी, वेरिफिकेशन करेंगे क्रेडिट वर्दीनेस की, और फिर मुझे देंगे। तो अब gst आ जाने के बाद अगर मैं अपनी GSTR 1, GSTR 3B ये सारी डिटेल्स दे दूं, मेरा gst रजिस्ट्रेशन फॉर्म, तो उनके पास वो सारी डिटेल्स पहुंच ही जाएगी जिससे वो अपना मेजॉरिटी काम कर पाएंगे। तो सरकार ने ये सोचा क्यों ना एक ऐसा ऑटोमेटेड सिस्टम या तरीका बनाया जाए जिसमें एक पर्सन अपनी डिटेल्स बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के साथ इजीली शेयर कर सके। एंड देयरबाय एक सिस्टम बनाया गया जिसे अकाउंट एग्रीगेटर कहते हैं। ये account aggregator as per RBI के पॉलिसी डायरेक्शंस एक एनबीएफसी जिसका काम ही यही है उसे बनाया गया है। एंड ये जो एनबीएफसी है जिसे हम, हम अकाउंट एग्रीगेटर बोलेंगे, ये अकाउंट एग्रीगेटर क्या करेगा, ऐसे रजिस्टर्ड पर्सन के पास आएगा जो अपनी इच्छा से अपना इंफॉर्मेशन उसके साथ शेयर करना चाहते हैं और उससे इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेगा। एंड ये इंफॉर्मेशन एक तरीके से डेटाबेस हो गया, जो डेटाबेस का इंफॉर्मेशन वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के साथ इजीली शेयर कर पाएगा। तो बेसिकली एक इंटरफेस क्रिएट किए जा रहा है। तो आप इसे इस तरीके से इमेजिन कर सकते हो, अगर एक डायग्राम के थ्रू इसे देख लोगे कि ये मैं हूं, मेरी इंफॉर्मेशन, ये पर्सन की इंफॉर्मेशन शेयर करनी है किसके साथ, किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के साथ। तो हमारे बीच में कौन आ गया है, एक रिक्वेस्टिंग सिस्टम आ गया है। ये रिक्वेस्टिंग सिस्टम को ही हमने नाम क्या दिया है, अकाउंट एग्रीगेटर का नाम दिया है, जिन्हें नोटिफाई किसने किया है, आरबीआई ने। एंड अब मैं अपना GSTR 1, GSTR 3B and GST REG 01, ये सब डिटेल्स इनके साथ शेयर करूंगा। एंड ये आगे इस फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के साथ ये डिटेल्स शेयर करेंगे, जिसमें अकाउंट एग्रीगेटर के साथ जब मैं ये डिटेल शेयर करूंगा तो अकाउंट एग्रीगेटर मुझसे कंसेंट लेगा कि आप क्या अपनी इंफॉर्मेशन किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के साथ हम साझा कर सकें, उसकी मान्यता देते हैं। तो ये पर्सन अगर कहेगा हाँ, तो मतलब उसने ऑप्ट किया है कि हाँ मैं इस तरह की इंफॉर्मेशन शेयर करने में समर्थ हूं, मुझे कोई दिक्कत नहीं है। जिसमें इस सेक्शन और रूल में यह बात भी क्लियर की गई है कि ये सारी डिटेल शेयर करते वक्त, जिसमें tax invoices, credit note, debit note, ये सब चीजें जो शेयर की जाएगी, ये सारी इंफॉर्मेशन शेयर करने से पहले इस पर्सन को उन लोगों से कंसेंट लेनी पड़ेगी जिनकी ये इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा है। एंड जब इसने अकाउंट एग्रीगेटर को कहा होगा कि हां मैं अपना कंसेंट देता हूं, तो ऐसा मान लिया जाएगा बाय the account aggregator कि इस पर्सन को जिन लोगों की ये इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा है उन्होंने भी कंसेंट दे दिया है, एंड उसके बेसिस पे आगे इंफॉर्मेशन फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के साथ शेयर की जाएगी। तो ये अदर पर्सन्स हो गए जिनकी डिटेल हम इसके थ्रू शेयर कर रहे होंगे। ये कॉन्सेप्ट है, तो आप इसकी लैंग्वेज रीड करेंगे तो बड़ा आसानी से आपको कंटेंट समझ आ जाएगा। 158A provides for consent based sharing of information with notified systems furnished by a taxable person. The said provision is implemented by Rule 163, which provides that where a registered person opts to share, इच्छा है ना, जबरदस्ती थोड़ी कर रहे हैं हम, opts to share the information of REG1, R3B, GSTR1 pertaining to invoices, debit note, credit note as amended from time to time. The requesting system shall obtain the consent. Requesting system वो NBFC aggregator हो गया for sharing of such information and communicate the consent along with details where applicable to the common portal. तो कॉमन पोर्टल यानी कि जो gst का डेटाबेस है उसमें अपडेट कर दिया जाएगा, जहां से किसी भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के साथ या कहीं भी शेयर करना है जो gst पोर्टल पे कनेक्टेड है तो किया जा सकता है। The registered person shall give his consent Only after he has obtained consent of all the recipient to whom he has issued the invoice, credit note, debit notes for sharing such information, and where he provides such consent, the consent shall be deemed to have been obtained. तो आप रिक्वेस्टिंग सिस्टम को कंसेंट दे रहे हो तो जीएसटीआर वन में जिनकी भी invoices, debit note, credit note डाले हैं उनकी भी कंसेंट ले लेना पहले, और फिर आप रिक्वेस्टिंग सिस्टम को कंसेंट दे रहे हो तो ऐसा मान लिया जाएगा कि आपने सबके कंसेंट ले लिए हैं। The common portal shall communicate the information with the requesting system on receipt from the state system of the consent and the details. वो आगे कम्युनिकेट कर दिया जाएगा पोर्टल पे। गवर्नमेंट ने इसके लिए नोटिफाई किसको किया है? अकाउंट सेग्रीगेटर को। और अकाउंट सेग्रीगेटर कौन होता है? एनबीएफसी, जिसका काम ही यही है और वो आरबीआई के पॉलिसी डायरेक्शंस के हिसाब से काम कर रहा है। That's it. इसके डायरेक्शंस 2016 में इशू किए गए थे, उसके तहत ये ऑपरेट करेंगे। इतनी सी बात आपको थोड़ी सी थियरी में ध्यान में रखनी है, क्योंकि नया आया है कि अगर थियरी क्वेश्चन आ जाए तो आप आराम से इसका आंसर लिख पाएं। और कुछ हाई फंडू डिस्कशन नहीं है, कोई बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन नहीं है कि ये प्लस प्लस कैटेगरी का हमारा डिस्कशन हो। जितना बताया उतना आप ध्यान में रखेंगे तो काफी है। हमारा नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डिस्कशन हो जाता है कस्टम्स लॉ के अमेंडमेंट्स। सर gst के अमेंडमेंट्स कंप्लीट हो गए? हाँ जी सर, सारे कंप्लीट हो गए। gst के हमने सारे अमेंडमेंट्स देख लिए जो आपके लिए मई 24 एग्जाम्स में काम लगेंगे। अब हम कस्टम्स लॉ पे जा रहे हैं। कस्टम्स लॉ में हम दो कानून पढ़ते हैं, एक कस्टम्स एक्ट 1962 एंड एक कस्टम्स टैरिफ एक्ट 1975। इसमें से जो कस्टम्स एक्ट है उसमें हमें दो चेंजेस पढ़ने हैं, दो डिस्कशंस करने हैं। कस्टम्स टैरिफ एक्ट में कुछ सेक्शंस में Amendment हुए हैं और एक नया सेक्शन भी आया है जो फाइनेंस एक्ट 2023 लेके आया, लेकिन वो स्टिल आपको नहीं पढ़ना, उसे स्टिल हमें कवर नहीं करना बिकॉज वो अभी तक इफेक्टिव ही नहीं किए गए हैं एंड देयरबाय मई 24 एग्जामिनेशंस के लिए वो रेलेवेंट ही नहीं है। तो आप अगर अपनी स्टडी मटेरियल में भी देखोगे तो आपको कस्टम्स टैरिफ एक्ट में section 9A, 9C and section 65A करके वेयरहाउसिंग चैप्टर में एक ऑल टुगेदर नया सेक्शन दिखेगा। ये इफेक्टिव नहीं हुए हैं एंड देयरबाय मई 24 एग्जामिनेशंस के लिए रेलेवेंट नहीं है। यानी हमें कस्टम्स एक्ट के अंदर दो जो चेंजेस हुए हैं वो डिस्कस करने हैं और ये दोनों चेंजेस भी बहुत मामूली हैं। बहुत मामूली इसलिए क्योंकि इनकी एग्जाम्स में पूछे जाने की प्रोबेबिलिटी बेहद कम है, पर कवरेज के हिसाब से हम हमेशा सब कुछ पढ़ते हैं because you never know exams में कौन सी सी कैटेगरी की चीज कब आ जाए, सरप्राइज हो जाए, इसीलिए कवरेज हमें करना चाहिए और खास करके Amendment है तो, तो हमें जरूर कवर करना चाहिए। पहला डिस्कशन है हमारा with regard to deferred payment of duty. सबसे पहले तो डिफर्ड पेमेंट ऑफ ड्यूटी सुनते ही क्या याद आया सर? सेक्शन 47 सबसेक्शन 2 कस्टम्स एक्ट का याद आया सर। सेक्शन 47 सबसेक्शन 2 में हमने ऐसा पढ़ा होता है कि जिस दिन बिल ऑफ एंट्री प्रेजेंट करते हैं उसी दिन ड्यूटी भरनी होती है, नहीं तो ब्याज लगेगा 15 टके पे डे वाइज।
और अगर वेरीफाई होके रीअसेस होके आया और रीअसेस में पता चला कुछ डिफरेंशियल ड्यूटी और पे करनी है तो within one working day पे करनी होती है, नहीं तो उसके अगले दिन से ब्याज लगेगा। यह बात तो बेसिक होती है। इसके अलावा आपने पढ़ा होता है कि सर कुछ एलिजिबल लोगों को डिफर्ड पेमेंट ऑफ ड्यूटी का ऑप्शन अवेलेबल होता है। या एलिजिबल लोग कौन होते हैं? दो, एक ऑथोराइज्ड इकोनॉमिक ऑपरेटर एईओ और एक ऑथोराइज्ड पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग। ये दो लोग होते हैं सर जिनको हमें ये डेफर्ड पेमेंट की सुविधा दी है। ये एलिजिबल इंपोर्टर्स होते हैं। जिस डेफर्ड पेमेंट में आपने क्या पढ़ा होता है कि अगर कोई बिल ऑफ एंट्री फाइल कर रहे हो तो उसकी पेमेंट उसी वक्त नहीं करनी। आप एक तारीख से लेके पंद्रह तारीख के बीच जितनी बिल ऑफ एंट्रीज फाइल करोगे किसी भी महीने की, उसकी सोलह तारीख तक पेमेंट कर दो, बैच में एक साथ पे कर दो, नहीं तो सत्रह तारीख से इंटरेस्ट लगेगा। एंड सिमिलरली सोलह तारीख से लेके महीने के अंत तक जो भी बिल ऑफ एंट्रीज आपने फाइल की उसके लिए अगले महीने की एक तारीख। हालांकि जो मार्च का सिर्फ महीना होता है उसमें सोलह तारीख से लेके इकतीस मार्च की जितनी बिल ऑफ एंट्रीज है उन सबका पेमेंट इकतीस मार्च तक ही आपको करना होता है। यह बात आपने पढ़ी हुई होती है, यह बात में कोई बदलाव नहीं है। बदलाव क्या किया गया है, चेंज क्या किया गया है, अब उस पे आते हैं। इन्होंने एक पावर क्रिएट की है गवर्नमेंट की। इन रूल्स में, जो रूल नंबर फोर में हम ये डेट्स पढ़ते हैं, deferred payment of duty rules 2016 में, उसमें रूल नंबर फोर में इन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर ऐड की है। और सेंट्रल गवर्नमेंट की पावर ऐड करके क्या बोला है कि अगर परिस्थितियां उत्पन्न हुई, एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस हुए, तो नोटिफिकेशन निकाल के सरकार कोई एक डिफरेंट ड्यू डेट दे सकती है, कोई भी डिफरेंट ड्यू डेट दे सकती है। जैसे कभी कोई इमरजेंसी आ गई, कोई सिचुएशन आ गई, किसी भी तरह का रिलीफ प्रोवाइड करने का जरूरत हुआ, तो सरकार ने समझो एक नोटिफिकेशन निकाल के बोल दिया कि इन लोगों को हम ऐसा कहते हैं कि ड्यू डेट एक से पंद्रह वाली सोलह नहीं होगी, अठारह होगी, तो फिर अठारह मानी जाएगी। पावर क्रिएट की है, इसमें कुछ नोटिफाई अभी तक हुआ नहीं है, ये फ्यूचर के लिए क्रिएट किया है कि कल को ऐसा कुछ करना पड़े तो कम से कम एक नोटिफिकेशन निकाल के पॉसिबल तो हो। ये पहला हमारा चेंज है जो कुछ एग्जाम में पूछने जैसा है नहीं, सिर्फ आपकी जानकारी के लिए हो गया। क्विकली एक बार इसको देख ले, फिर इसमें एक दूसरा चेंज भी है, वही डिफर्ड पेमेंट ऑफ ड्यूटी में ही एक और बात भी है। क्या लिखा पहले, deferred payment of import duty के रूल्स, रूल नंबर फोर में यह दिया है, first day to fifteenth day, sixteenth day of that month. अगर उस दिन छुट्टी होती है तो उसका अगला दिन ले लेते हैं, ये बात भी आपको पता है। Sixteenth day till the last day of any month other than March, तो first day of the following month, and sixteenth day till the thirty first day of March, तो थर्टी फर्स्ट मार्च। ये वैसे ही है। अब क्या डाला, the said rules have been amended to further provide, एक प्रोविजो डाल दिया रूल फोर में, रूल 4 में एक प्रोविजो डाल दिया और बोला प्रोविजो में कि central government consider is necessary and expedient, it may under exceptional circumstances and for reasons to be recorded in writing allow payment to be made on a different due date. Notify करेंगे, रीजंस रिकॉर्ड करेंगे इन राइटिंग, नेसेसरी और एक्सपीडिएंट होगा बिकॉज ऑफ एक्सेप्शनल सर्कमस्टांसेस, तो जो ड्यू डेट हम उस नोटिफिकेशन में बताएंगे वो लागू की जाएगी। That's it. ये एक पहला चेंज हो गया। दूसरा एक और बात रूल नंबर 6 में किया गया है। ये रूल नंबर खाली आपके रेफरेंस के लिए बता रहा हूं, याद नहीं रखना है। रूल नंबर 6 में पहले से क्या लिखा था? If there is a default in payment of duty by due date more than once in 3 consecutive months, this facility of deferred payment will not be allowed. ये फैसिलिटी नहीं मिलेगी आपको। इन्होंने क्या बोला भाई, हमने आपको क्या बोला, 1 से 15 तारीख वालों को 16 तारीख तक पे कर दो। आपने समझो लेट की तो वो पहला ऑफेंस है आपका, पहली बार आपने डिफॉल्ट किया, कोई बात नहीं, ब्याज भरो, कोई बात नहीं, डेफर्ड पेमेंट ही कंटिन्यू करते रहना, नेक्स्ट बैच की भी प्रोसेसिंग जैसे कर रहे थे वैसे ही करना। लेकिन एक बार गलती करने के बाद फिर से गलती की, फिर से ड्यू डेट मिस की, तो अगर फिर से गलती की ना, तो जिस दिन फिर से गलती हो गई वहां से 3 महीने के लिए, 3 महीने के लिए मतलब 90 दिन पकड़ लो आप, क्योंकि रूल्स में एफएक्यूज जो इशू किए थे गवर्नमेंट ने उसमें 90 दिन बोला है उन्होंने, 90 डेज, 90 डेज तक आप डेफर्ड पेमेंट में नहीं जा सकते। यानी कि आपको क्या करना होगा, जिस दिन बिल ऑफ एंट्री फाइल करो उसी दिन पे करना होगा। सबके तरह, आम, आम आदमी की तरह आपको पे करना पड़ेगा। आपको वो जो बेनिफिट दिया है वो आप आपसे छीन लेंगे, क्योंकि एक बार गलती की मानते हैं हो गई, दूसरी बार की 3 महीने के लिए भूल जाओ, 3 महीने के लिए ये सुविधा नहीं मिलेगी आपको। हालांकि unless the duty with interest has been paid in full, हालांकि आप अपनी गलती रियलाइज कर लिए और गलती रियलाइज करके वो जो ड्यूटी पे करनी बाकी थी वो ड्यूटी पे कर दिया आपने विथ इंटरेस्ट, इंटरेस्ट तो लगा होगा ना, लेट हो गए तो 15 टके के हिसाब से, वो भी अगर आपने पूरा पे कर दिया तो जिस मोमेंट पे आपने पूरा पे कर दिया उस मोमेंट से चलेगा, आप वापस एलिजिबल हो गए, कोई दिक्कत नहीं है। ये बात में Amendment नहीं हुआ, ये पहले से थी, पहले से थी रूल 6 के अंदर कि अगर 2 बार गलती हो जाए, दूसरी बार गलती होने पे वहां से 3 महीने के लिए 90 दिनों के लिए आपको बार कर दिया जाएगा इस को बेनिफिट को लेने के लिए। और जिस दिन आप ड्यूटी पे कर दोगे विद इंटरेस्ट उस दिन फिर फ्री हो जाओगे, डेफर्ड ड्यूटी का आप बेनिफिट ले सकते हो। अब इन्होंने इस रूल में एक और प्रोविजो डाल दिया, मतलब रूल 6 में पहले से फर्स्ट प्रोविजो तो था ही कि ड्यूटी विद इंटरेस्ट पे कर दो तो वापस एलिजिबल हो जाओगे। अब एक सेकंड प्रोविजो डाल दिया, और सेकंड प्रोविजो में क्या बोला कि अगर आपने गलती की थी तो आप इनएलिजिबल हो गए, इनएलिजिबल हो गए, बट आपको वापस परमिट कर दिया जाएगा, आपको वापस परमिट कर दिया जाएगा। एक्सेप्शन हो गया ना कि पहले हमने बोला कि दूसरी बार गलती की तो इनएलिजिबल हो गए 90 दिन के लिए, बट अब हम एक और प्रोविजो डाल के क्या बोल रहे हैं, आपको एलिजिबल कर दिया जाएगा अगर किसी बिल ऑफ एंट्री की पेमेंट आप उसकी ड्यू डेट पे कर रहे हैं and differential duty for that same bill of entry along with interest कर रहे हैं on account of reassessment within one working day, within one day excluding holiday, मतलब विद इन वन वर्किंग डे। समझाता हूं क्या बोला इन्होंने। अब विद इन ड्यू डेट का अगेन मतलब समझना, विद इन ड्यू डेट मतलब जिस दिन बिल ऑफ एंट्री भरी उसी दिन नहीं, विद इन ड्यू डेट मतलब जिस दिन बिल ऑफ एंट्री भरी उसके हिसाब से ये वाली ड्यू डेट ही को भी अगर आप पेमेंट करते हैं एंड उन बिल ऑफ एंट्रीज पे कुछ रीअसेसमेंट होता है तो वो रीअसेसमेंट हो जाने पे उसकी डिफरेंशियल ड्यूटी आपको विथ इंटरेस्ट ही भरनी पड़ेगी, तभी हम आपको एलिजिबल मानेंगे to pay as per the deferred dates. ये बात इन्होंने यहां इंसर्ट कर दी है। देखो ऑनेस्टली मेरी बात मानो तो ज्यादा इसमें माथा मत लगाओ, इसके एग्जाम में आने के कोई चांसेस नहीं है। एक्स्ट्रा वक्त डाल के मैं इस पे आपको न्यूमेरिकल कराऊं समझाऊं वो हम कर सकते हैं, पर उसका कोई फायदा नहीं है, क्योंकि जो आपका मेन कंटेंट है वही कभी एग्जाम में नहीं आता, क्योंकि सिर्फ दो ही लोग एलिजिबल है इसके लिए, authorised AEO and authorised public sector undertaking. और उसके अंदर कुछ चेंजेस किए गए हैं तो वो इतना स्पेसिफिक हो जाता है कि वो Amendment है तो हम कवर कर रहे हैं, बाकी उसका कोई खास रेलेवेंस नहीं है। ये पहला चेंज हो गया हमारा। अब आ जाओ दूसरे चेंज पे। दूसरा चेंज क्या है? Section 51A, electronic cash ledger. आप जानते हैं 51A के बारे में कस्टम्स में इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर मतलब कि जो भी पैसे आपको भरने हैं बिल ऑफ एंट्री के वक्त, वो पहले से आप कैश लेजर में जमा करके रखें। जब बिल ऑफ एंट्री भरेंगे तो कैश लेजर से पैसा कट जाएगा। सिंपल, जैसा हमारे gst में होता है, सेम लॉजिक यहां भी होता है। अब इन्होंने जो 51A है वो सबके लिए एप्लीकेबल किया हुआ है, लेकिन चार लोगों को एक्सेप्शन में रखा है। ये चार लोगों का एक्सेप्शन एक नोटिफिकेशन के थ्रू कंटिन्यू किया जा रहा है कई समय से, तो वो नोटिफिकेशन पुश होते जा रहा है कि भाई इन चार लोगों को इलेक्ट्रॉनिक कैश लेजर के थ्रू पे करना नेसेसरी नहीं है, वो डायरेक्टली मैन्युअली भी पे करना चाहें तो कर सकते हैं। इन चार में आपको जेन्युइन लॉजिक समझ में आएंगे। जैसे पहला क्या लिखा है, अगर गुड्स इंपोर्ट या एक्सपोर्ट हुए हैं custom स्टेशन पे जहां customs automated system is not in place. अरे भाई मैं किसी ऐसे पोर्ट की बात कर रहा हूं जहां मैं गुड्स इंपोर्ट एक्सपोर्ट करता हूं और वहां कास कस्टम्स ऑटोमेटेड सिस्टम है ही नहीं, तो फिर मैं कैसे कैश लेजर के साथ अपनी इलेक्ट्रॉनिक जो बिल ऑफ एंट्री फाइल कर रहा हूं, जिसे मैं मैन्युअली फाइल कर रहा हूं, वो कैसे उससे मैप किया जाएगा? वो मैप होगा ही नहीं। इस वजह से इन्होंने कहा कि जहां कस्टम्स ऑटोमेटेड सिस्टम नहीं होता वहां कैश लेजर के थ्रू पेमेंट करना जरूरी नहीं है, आप मैन्युअली भी पेमेंट करेंगे तो भी चलेगा। दूसरा, गुड्स इंपोर्ट एक्सपोर्ट हुए एट इंटरनेशनल कुरियर टर्मिनल, पोस्ट के थ्रू मंगाया है तो पोस्ट के थ्रू कितनी बार आदमी एक ही बार मंगाता है और कभी मंगाता ही नहीं है, उसके लिए कहां कैश लेजर के थ्रू वो पेमेंट करेगा? इसीलिए इन्होंने बोला इंटरनेशनल कुरियर टर्मिनल पे इंपोर्ट एक्सपोर्ट किया, कोई दिक्कत नहीं है, कैश लेजर की नीड नहीं है। तीसरा, बैगेज, अकंपनीड बैगेज, मैं बाहर से घूम के आया, साथ में बैगेज में इंपोर्टेड सामान लाया, तो उसके लिए जो मैं फॉर्म भरता हूं सेक्शन 77 में, उस वक्त मैं ड्यूटी मैन्युअली पे कर सकता हूं, मुझे कैश लेजर से पे करने की जरूरत नहीं है। अगेन लॉजिकल है ना, मैं इंटरनेशनल ट्रैवलर हूं, एक बार घूम के आया, उसमें कहां कैश लेजर के थ्रू पे करूंगा। चौथा, other than those used for making electronic payment, other than those used for making electronic payment of customs duty, GST, GST cess, interest, penalty, fees वगैरह वगैरह वगैरह। सर इसका क्या मतलब है? आपने ये पढ़ा हुआ है कि ई पेमेंट करना किसको मैंडेटरी है। दो लोग पढ़े हैं ना सेक्शन 47 में, दो लोग को ई पेमेंट करना मैंडेटरी है, एक एईओ ऑथोराइज्ड इकोनॉमिक ऑपरेटर और दूसरे जो बिल ऑफ एंट्री का अमाउंट, ड्यूटी का अमाउंट 10,000 और मोर होता है। ये दो लोग होते हैं। तो 10,000 और मोर वाला बहुत बड़ा पॉइंट हो गया, क्योंकि जब भी बिल ऑफ एंट्री 10,000 और मोर की ड्यूटी वाली होगी तब आपको इलेक्ट्रॉनिकली ही पेमेंट करना होगा। तो इन्होंने क्या बोला, जिनको इलेक्ट्रॉनिकली पेमेंट करना जरूरी नहीं है ना, उनको कैश लेजर के थ्रू जाने की जरूरत नहीं है, वो डायरेक्टली मैन्युअली पे कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जिनको इलेक्ट्रॉनिकली पे करना जरूरी नहीं है, other than those used for making electronic payment. तो अगर आपकी बिल ऑफ एंट्री 10,000 और मोर है तो, तो ई कैश लेजर के थ्रू ही जाना होगा। अगर आप एईओ हैं, ऑथोराइज्ड इकोनॉमिक ऑपरेटर है वो टीयर 2 या टीयर 3 अंडरटेकिंग वाले, तो फिर आपको ई कैश लेजर के थ्रू ही जाना पड़ेगा, भले अमाउंट कुछ भी हो। लेकिन अगर आप दोनों में ही फिट नहीं होते, जैसे मैंने कोई इंपोर्ट किया और उसके अंदर बिल ऑफ एंट्री में ड्यूटी 2000 रुपए है, 3000 रुपए है, व्हाटएवर, तो फिर उस केस में कैश लेजर के थ्रू पेमेंट करके सेट करने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली मैन्युअली पे करेंगे चलेगा। ऐसे ही मुझे कुछ इंटरेस्ट पे करना पड़ा, पेनल्टी पे करनी पड़ी, ऐसा कुछ भी पे करना पड़ा जिसके लिए ई पेमेंट मैंडेटरी नहीं है, तो मैं आराम से बिना कैश लेजर के थ्रू कर सकता हूं। ये चार बातें एक्सेप्शन में रखी हुई है इन्होंने और कहा है कि इनको कैश लेजर के थ्रू नहीं जाना। अगेन मैं वही बात कहूंगा, एग्जाम एंगल से कोई बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन नहीं है, सिर्फ ध्यान में रखें उतना काफी है। ना ही ये पहले वाला और ना ही ये दूसरे वाला, इनके एग्जाम में आने के चांसेस नेग्लिजिबल हैं। इसके अलावा एक क्लेरिफिकेशन और दे दूं मैं आपको, स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम के बारे में हमने पढ़ा था। स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम कि ये टैक्सेबल होते हैं gst में और एक्शनेबल क्लेम्स को गुड्स माना जाता है।
इस चीज को लेके एक दिक्कत हो गई। समस्या ये हो गई कि सर एक्शनेबल क्लेम्स अगर गुड्स होते हैं तो custom लॉ में गुड्स पे इंपोर्ट करने पे ड्यूटी लगती है, और यही एक्शनेबल क्लेम्स अगर कोई बाहर से बैठ के इंडिया में प्रोवाइड कर रहा है तो हमने gst में अमेंडमेंट्स में पढ़ा इसे टैक्सेबल किया जाता है फॉरवर्ड चार्ज मैकेनिज्म में, और सामने वाले को एक सिंप्लीफाइड रजिस्ट्रेशन स्कीम के तहत रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है ओआईडीएआर जैसा। तो सर इससे तो दिक्कत हो जाएगी, आप कस्टम्स ड्यूटी के अंदर भी आईजीएसटी लगा दोगे, सेक्शन 5 आईजीएसटी एक्ट वाला, और gst में भी लग जाएगा सेक्शन 5 में, कस्टम्स ड्यूटी में लग जाएगा सेक्शन 12 में, क्योंकि गुड्स हो गए। तो सर इस पे तो दो तर, दो बार आ जाएगा gst. इसीलिए इन्होंने क्लियर कर दिया कि कस्टम्स लॉ के तहत एक्शनेबल क्लेम्स गुड्स नहीं है। कस्टम्स लॉ में एक्शनेबल क्लेम्स पे कोई ड्यूटी नहीं लगाई जाएगी, यानी एक्शनेबल क्लेम्स पे सिर्फ क्या लगाया जाएगा, आईजीएसटी, जब इंडिया के बाहर से इंडिया में प्रोवाइड किया जाएगा, जो 28 टके का रेट होगा वो। ये इन्होंने क्लियर कर दिया। तो मतलब वो स्पेसिफाइड एक्शनेबल क्लेम्स गुड्स हैं बट फॉर gst पर्पसेस, ये फॉर कस्टम्स गुड्स नहीं है। ये क्लैरिटी रखो बस, और कुछ नहीं। गुड्स की डेफिनेशन में कस्टम्स में इन्होंने इंक्लूड नहीं किया है। अगेन नहीं भी बताता तो कोई बहुत फर्क नहीं पड़ता, बट ये कर दिया है इन्होंने सेक्शन 5 ऑफ आईजीएसटी एक्ट के अंदर, इसका प्रोविजो डाल के इसको क्लियर कर दिया है, और कुछ नहीं है, सिर्फ एक सिंपल सा क्लेरिफिकेशन है, दैट्स इट। कस्टम्स लॉ में और कोई Amendment नहीं हुआ है, जो हुए हैं वो इफेक्टिव ही नहीं हुए हैं। जैसे एक सेक्शन 65 ए डाला गया है कस्टम्स एक्ट में, कस्टम्स टेरिफ एक्ट में सेक्शन 9A 9C में कुछ चेंजेस हुए हैं, वो सब अभी इफेक्टिव ही नहीं हुए हैं, तो वो आपको देखने ही नहीं है, सिर्फ आपकी जानकारी के लिए आपको बता दिया, दैट्स इट। ये हमारे कस्टम्स के सारे डिस्कशन कंप्लीट हो जाते हैं। सो बच्चों, हमने सारे अमेंडमेंट्स इसके साथ कंप्लीट कर लिए हैं हमारे इनडायरेक्ट टैक्सेशन में customs as well as GST के रिलेटेड। आपने इससे पिछले 3 वीडियो सेशन में यहां इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट चैप्टर तक के अमेंडमेंट्स देख लिए थे, और इस सेशन में हमने रिफंड्स के Amendment, असेसमेंट का जो सेक्शन 62 का Amendment हुआ, डिमांड एंड रिकवरी के अंदर जो एक छोटा सा हमने प्रोविजनल अटैचमेंट का डिस्कशन कवर किया, वो ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज में बड़ा इंपॉर्टेंट डिस्कशन हुआ हमारा 122 में जो नया इंसर्शन हुआ, एज वेल एज जो 132 में लिमिट्स वगैरह चेंज की गई एंड कुछ ऑफेंसेस को हटा दिया गया, ये बड़ा इंपॉर्टेंट डिस्कशन हुआ। अपील्स एंड रिवीजन के अंदर तो एक सिंपल सी बात थी कि भाई अगर आप अपील मैन्युअली भी करना चाहें तो अब आप कर सकते हैं दो सिचुएशंस में। मिसलेनियस का सेक्शन हमने देख तो लिया, बट एग्जाम एंगल से ये जो नया सेक्शन ऐड हुआ है ये कोई खास रेलेवेंस होल्ड नहीं करता। एंड then last last में हमने कस्टम्स के दो छोटे छोटे अमेंडमेंट्स उन्हें भी कवर कर लिया। अगेन वो एग्जाम एंगल से कोई बहुत रेलेवेंट या इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स नहीं है, जिसके साथ हमारे सारे idt के अमेंडमेंट्स कंप्लीट होते हैं। एंड जो सिलेबस में अपडेट हुआ है with regard to goods reverse charge, उसका एक सेपरेट वीडियो डाल दिया गया है जिसमें सारे पॉइंट्स नोटिफिकेशन 4 2017 के कवर कर लिए हैं। होपफुली आपको सारे अमेंडमेंट्स इन पांच सेशंस में, चार अमेंडमेंट्स के और एक सिलेबस अपडेट में क्लियरली समझ आ गए होंगे फॉर your final की प्रिपरेशंस फॉर मई 24। हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आपको कैसे लगी ये वीडियोस एंड किसी भी तरीके का सजेशन, फीडबैक या और कोई भी चीज जो आप हमसे चाहते हैं जिससे हम आपकी पढ़ाई में आपका और सहयोग कर सकें, जरूर हमें कमेंट बॉक्स में बताएं। फिर मिलेंगे, till then take care, have a nice day.